हेलो दोस्तों, आप सभी का Study with Concept चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारी प्रेस जो प्री के क्रैश कोर्स है उसमें, जिसके अंतर्गत अभी हमने पॉलिटी और हिस्ट्री को चला रखा है और आज आपको एक पॉलिटी को वीडियो दिया जा रहा है जिसमें पिछले वीडियो से आगे आपको चीज़ें बताई जाएगी। और आप सभी से ये निवेदन है कि इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप ज़रूर पूछें। और नव वर्ष की शुरुआत के साथ आप सभी से निवेदन है कि ये 2023 की जो नई साल है ये आपकी सफलता के सूचक के रूप में हो, इसलिए आप सभी, ये वो समय है, चाहे आप State pcs की तैयारी कर रहे हो चाहे UPSC की तैयारी कर रहे हो, ये जो वो टाइम है जो अभी समय निकल रहा है जनवरी वाला, सबसे पीक स्टडी टाइम है। अगर इस समय अपने पढ़ाई को यदि थोड़ा ढीला किया तो आपके लक्ष्य में बाधाएं आ सकती हैं। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि पूरे जोश से, पूरी समर्पणता से और पूरे डेडिकेशन से, पूरी निरंतरता से अभी अपनी पढ़ाई करें। और ये समय आ चुका है कि आपको प्री पर भी ध्यान देना है और प्री पर ध्यान देने के लिए स्पेशली हमने कुछ टॉपिक सेलेक्ट करके आपको बता रहे हैं। इन टॉपिकों के साथ आप घटना चक्र के वीडियो देखें ताकि वहाँ हम प्रीवियस के क्वेश्चन है उनको भी सॉल्व करवा रहे हैं। तो जो टॉपिक आप यहाँ पढ़ें उस टॉपिक को घटना चक्र के वीडियो के साथ देखें और जोड़कर काम करें, डेफिनेटली आपको फायदा होगा। और जब भी आप किसी प्रकार के टेस्ट या कुछ भी सॉल्व करोगे आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही होंगे और आपका चाहे UPSC हो, यूपीपीसीएस हो, बीपीएससी हो, कोई भी एग्जाम आप, आप अच्छे से उसको क्वालिफाई कर सकते हो। बीपीएससी को ध्यान में रखते हुए हम इनको जल्दी जल्दी करवा रहे हैं क्योंकि बीपीएससी के एग्जाम सबसे पहले, बाकी और कुछ भी नए वीडियो हम और हैं वो ऐड करते जाएंगे, करंट की चीज़ें भी ऐड करेंगे। आपको ये जो पॉलिटी का वीडियो दिया जा रहा है, ये वीडियो को आप अंत तक देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर जो ज़्यादा जो लोग हैं उनको कोई भी डाउट है तो आप पूछें, आप डाउट से रिलेटेड कोई भी स्क्रीनशॉट है उसको भेज करके पूछें ताकि हम आपको अच्छे से उसको बता सकें। अगर आपको किसी प्रकार का कोई फीडबैक देना हो तो उसको भी आप दें ताकि हम इसमें और सुधार कर सकें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और नई साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आशा करते हैं कि ये नई साल आपके लिए महत्वपूर्ण होगी और आप अपनी सफलता को आगे बढ़ाएंगे। आप सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को अंत तक देखें। हम जो पॉलिटी का हमारा डिस्कशन चल रहा था, इसी पॉलिटी के डिस्कशन में हम आगे का देखेंगे। अभी तक हमने जो भारतीय संविधान का विकास किस तरीके से हुआ और भारतीय संविधान सभा की क्या विशेषताएं हैं, फिर प्रस्तावना को देखा। इसी संदर्भ में आगे बढ़ते हुए आज हम थोड़ा सा भारतीय संविधान की कुछ प्रमुख विशेषताएं देखें, उसके बाद हम आर्टिकल्स पे पहुंचेंगे। हालांकि हमने अनुच्छेद और जो अनुसूचियां हैं और जो महत्वपूर्ण संविधान के भाग हैं उनके बारे में डिस्कशन कर लिया। PCS में डायरेक्ट सवाल पूछे जाते हैं कि किस भाग से और कौन से अनुच्छेद में क्या प्रोविजन है, तो उसमें आप डायरेक्ट आंसर दे सकते हो, कोई ज़्यादा डीपली क्वेश्चन उसमें नहीं आते। अब थोड़ा सा भारतीय संविधान की, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की अगर फीचर्स देखें हम, तो फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो मेन मेन फीचर्स है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे जो इम्पोर्टेंट फीचर्स है वो है संपूर्ण भारतीय संविधान के बारे में। सबसे अगर कोई पूछे तो क्या होता है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य, यानी कि सॉवरन स्टेट, यानी कि भारत एक सॉवरन स्टेट है, संप्रभु स्टेट है। संप्रभु स्टेट का एक ही कीवर्ड ध्यान रखना कि भारत आंतरिक और बाह्य रूप से इंडिपेंडेंट है, यानी कि भारत आंतरिक और बाह्य रूप से पूर्ण रूप से स्वतंत्र है। भारत किसी के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता और भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी इच्छा से अपने डिसीजन लेता है। सेकंड, अगर भारतीय संविधान की विशेषता देखें, भारत की विशेषता देखें तो भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है। लोकतांत्रिक राज्य, डेमोक्रेटिक स्टेट, अर्थात भारत में जो शासन प्रणाली का स्ट्रक्चर है वह जनता पावरफुल होगी और जनता ही अंतिम सत्ता का स्रोत होगी और जनता ही सत्ता का केंद्र होगी। अगर एक और देखें तो अगर बात करें हम गणराज्य, ये थोड़ा थोड़ा इसको समझना है क्योंकि कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट आपसे पूछ ले जाते हैं। तो जैसे रिपब्लिक, इसको बोलते हैं रिपब्लिक। रिपब्लिक की अगर हम बात करें तो कौन सा शासन अगर रिपब्लिक रहेगा तो शासन का सर्वोच्च, किसी भी देश का, किसी भी देश का जो सुप्रीम पद होता है या सर्वोच्च पद होता है उस पर हर व्यक्ति योग्य हो, यानी कोई भी व्यक्ति वहां पर पहुंच सकता है। देश का सर्वोच्च पद पर भारत का एक सामान्य नागरिक भी पहुंच सकता है। तो ऐसी विशेषताओं को हम गणराज्य बोलते हैं। अगर बात करें ब्रिटेन की, ब्रिटेन और भारत की अगर बात करें तो दोनों डेमोक्रेटिक तो है, ब्रिटेन भी डेमोक्रेटिक कंट्री है, लोकतांत्रिक देश है, भारत भी लोकतांत्रिक देश है, क्योंकि शासन जनता के द्वारा किया जाता है, ये जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाता है। लेकिन ब्रिटेन है वो राजतंत्र शासन है, जबकि भारत क्या है, गणतंत्र शासन है। अंतर क्या है कि ब्रिटेन में जो सर्वोच्च पद है राजा, वहां पर हर कोई व्यक्ति नहीं पहुंच सकता, वो वंशानुगत है। जबकि भारत में सर्वोच्च पद है राष्ट्रपति, उसमें कोई भी आम व्यक्ति, आम नागरिक भारत के सर्वोच्च पद पर पहुंच सकता है। तो ये अंतर है गणतंत्र। अर्थात गणतंत्र में क्या होता है, जहां किसी देश का सर्वोच्च पद है उस पर कोई भी व्यक्ति जो योग्य है भारत का नागरिक, वो उस पर पहुंच सकता है। इसके बाद अगर भारत की बात करें तो पंथ निरपेक्ष राज्य भारत, पंथ निरपेक्ष यानी सेकुलर। सेकुलर स्टेट का मतलब है कि भारत का जो, भारत का जो राज्य है, भारत राज्य है, उसका कोई भी अपना कोई धर्म नहीं होगा, यानी कि स्टेट रिलीजन नहीं होगा और ना ही स्टेट किसी धर्म, धर्म को स्पॉन्सर करेगा या प्रोत्साहन करेगा। अर्थात भारत का, भारत की जो शासन प्रणाली है उसमें सभी धर्मों को समान स्वतंत्रता दी जाएगी, समान अधिकार दिए जाएंगे और सभी के साथ राज्य सद्भावनापूर्ण व्यवहार करेगा, यानी कि स्पेशल कोई स्टेट का रिलीजन नहीं होगा। इस आधार पर भारत का एक सेकुलर स्टेट है। अगर हम आगे देखें तो भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में एक सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इसमें रिजिड और फ्लेक्सिबिलिटी जरूर पाई जाती है, यानी कठोरता और लचीलापन, यानी कि भारतीय संविधान में कठोरता एवं लचीला, यानी फ्लेक्सिबिलिटी और रिजिड।
इसका किस आधार पर डिस्कस करते हैं हम? अब रिजिडिटी को बात करें हम या फ्लेक्सिबिलिटी की अगर बात करें तो किसी भी संविधान की अगर आपसे विशेषता पूछी जाए कि रिजिड या फ्लेक्सिबिलिटी है, तो अगर इसमें देखें, अगर कोई संविधान जिसमें संशोधन करना अगर बहुत ही जटिल हो, कॉम्प्लिकेट हो, तो उस उस संविधान को हम बोलेंगे रिजिडिटी, यानी कि रिजिड संविधान। और अगर कोई संविधान जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना थोड़ा इजी हो, आसान हो और सामान्य बहुमत के माध्यम से हम कर सके, तो उसे बोलेंगे हम लचीला संविधान। भारतीय संविधान में कुछ ऐसे प्रोविजन हैं जिनको थोड़ा रिजिड बनाया गया है संशोधन करने के लिए। जैसे अगर राष्ट्रपति के चुनाव की बात करें या संघीय विषयों से जुड़े हुए विवाद की बात करें, तो ऐसे विषयों पर संशोधन करने के लिए थोड़ी विशेष प्रक्रिया अपनाई जाती है। जबकि भारतीय संविधान के कुछ प्रोविजन ऐसे हैं जिन्हें सामान्य बहुमत से संशोधित किया जा सकता है संविधान के किसी भाग को। जैसे अगर हम बात करें आर्टिकल तीन चार या आर्टिकल दो तीन की, या कई ऐसे आर्टिकल हैं जिनमें हम सामान्य बहुमत के माध्यम से संविधान के भाग में परिवर्तन कर सकते हैं। अनुसूची छः में, अनुसूची पाँच में अगर बदलाव करना है तो सामान्य बहुमत से कर सकते हैं। तो इस आधार पर भारतीय संविधान में दोनों का मिश्रण पाया जाता है। भारतीय संविधान में रिजिडिटी पाई जाती है और फ्लेक्सिबिलिटी भी पाई जाती है, क्योंकि इसमें संशोधन की प्रक्रिया कुछ जटिल भी है और कुछ आसान भी है। इसी प्रकार भारतीय संविधान की प्रणाली देखें तो एक पार्लियामेंट्री सिस्टम है भारत में, आपको पता है। पार्लियामेंट्री सिस्टम की अगर विशेषता देखें तो इसमें ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट अगर विशेषता आपसे कभी कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछी जाती है कि पार्लियामेंट सिस्टम की सवाल भी आता है इससे। एक बार यूपी में कई यूपीपीसी या UPSC में कई बार से सवाल पूछा गया है कि पार्लियामेंट्री सिस्टम की सबसे इंपॉर्टेंट अगर फीचर देखा जाए, बेस्ट फीचर अगर देखा जाए, तो इसमें लाइजिंग रहती है किसमें, विधायिका एवं कार्यपालिका, अर्थात विधायिका एवं कार्यपालिका में समन्वय पाया जाता है। यानी कि कार्यपालिका के सदस्य है वो विधायक लेजिस्लेटिव के सदस्य, यानी कि एग्जीक्यूटिव के जो भी मेंबर होते हैं वो लेजिस्लेटिव के मेंबर होना कंपलसरी होता है। तो इस प्रकार की जो सिस्टम है उसने, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि समन्वय होता है इसमें, यानी पावर ऑफ सेपरेशन नहीं पाया जाता बल्कि समन्वय पाया जाता है किस किस के बीच में, विधायिका और कार्यपालिका, यानी कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के बीच में इसमें बड़ी लाइजिंग पाई जाती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। भारतीय संविधान एक बहुत ही अजीब मतलब बहुत ही व्यवहारिक प्रकृति का बनाया गया है। इसमें अगर हम देखें तो भारतीय संविधान में सबसे बड़ी बात है कि दो चीज़ आपको देखने को मिलेगी। एक तो अगर आपने देखा होगा, एक होती है संसदीय संप्रभुता और एक ही होती है न्यायिक सर्वोच्चता। संसदीय संप्रभुता की अगर हम बात करें तो यहाँ जनता का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था यानी कि संसद, यानी संसद सुप्रीम होती है, सर्वोच्च होती है, वह संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, उसको किसी प्रकार से कोई चुनौती नहीं दी जा सकती, उसे बोलते हैं हम पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी। अगर ये सिचुएशन हम अगर देखें, ये स्थिति कहाँ पर पाई जाती है, तो ब्रिटेन का जो संविधान है उसमें संसदीय संप्रभुता या पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी पाई जाती है, क्योंकि वहाँ संसद सुपर पावर है, संसद सर्वोच्च है। जबकि अगर हम जुडिशियल जो, अ, सुपरमेसी की अगर हम बात करें, न्यायिक सर्वोच्चता की बात करें, तो ये यूएसए के संविधान में पाई जाती है, जहाँ पर न्यायपालिका को सर्वोच्च बनाया गया है, यानी कि वहाँ पर न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका को मौलिक अधिकारों में किसी भी प्रकार से व्याख्या करने का पूर्ण अधिकार है। इतना ही नहीं, ब्रिट यूएसए में संशोधन की प्रक्रिया बहुत जटिल है, अर्थात संसद के पास शक्ति, वहाँ वहाँ की जो कांग्रेस है उसके पास इतनी शक्ति नहीं है जितनी वहाँ की मौलिक न्यायपालिका के पास है। तो भारतीय संविधान के पास अगर हम बात करें तो भारतीय संविधान में ये दोनों ही चीज़ें नहीं है। देखो, अगर न्यायपालिका सर्वोच्च है, अगर जुडिशियल सुपरमेसी है, अर्थात विधि का शासन सर्वोच्च हो जाएगा। तो अगर हम लोकतंत्र की बात करते हैं तो लोकतंत्र जरूरी नहीं कि आप विधि के शासन को ही सर्वोच्च करें। अगर विधि सर्वोच्च हो जाए तो फिर जनता का शासन कहाँ होगा, वो तो विधि का शासन हो जाएगा। वहीं दूसरी ओर अगर हम संसद के शासन को सर्वोच्च करें या अगर हम पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की अगर हम बात करें तो अर्थात होता है जनता का, जनता की सर्वोच्चता। लेकिन यदि जनता की सर्वोच्चता यदि हम रख देते तो इससे दिक्कत क्या होती है कि कोई जनता, आपको पता है, भावना में बह करके किसी को भी वोटिंग कर देती है। और कई बार अगर हम संसद को सर्वोच्च बना देते तो हमारे यहाँ ऐसे पीएम बन जाते या कोई ऐसा व्यक्ति यहाँ पर अच्छे हाईएस्ट पद पर पहुँच जाकर वो हमारे संविधान में किसी भी प्रकार का मैनिपुलेशन कर सकता था, उसमें किसी प्रकार का बदलाव करके अपने आप की स्थिरता को बनाए रखता, अपने आप के हमेशा अपने पद को सुरक्षित बनाया सकता था। जैसे अब चाइना की हम बात करें, जैसे हम रसिया की बात करें, तो वहाँ पर पुतिन है 2036 तक या 2036 तक रसिया का परमानेंट मतलब प्रेसिडेंट बन गया। इसी प्रकार शी जिनपिंग। तो यहाँ के संविधान में क्या है कि इनका संविधान थोड़ा सा व्यक्ति केंद्रित संविधान ज़्यादा है, इसलिए तो भारत ने सोचा कि जनता ये विधि दोनों को सर्वोच्च नहीं रखा जाए, बल्कि हम किसको सर्वोच्च रखेंगे, संविधान को। इसलिए भारत में अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सर्वोच्च क्या है, सर, तो भारत, भारत में कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी को वरीयता दी गई है, यानी कि संवैधानिक सर्वोच्चता को वरीयता दी गई है। और इसीलिए भारत में स-, संसदीय सर्वोच्चता और न्यायिक सर्वोच्चता दोनों के बीच में समन्वय है, हारमोनी है, अर्थात harmony between parliamentary sovereignty and judicial supremacy, इसको भारतीय संविधान में स्वीकार किया गया है। संसदीय संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता में समन्वय भारतीय संविधान की एक अहम विशेषता है। और इन दोनों में समन्वय बैठाते हुए अगर आपसे पूछें तो भारत में कौन सब सबसे आगे है, तो भारत में संविधान सुपर पावर है, यानी कि संविधान की सुपरमेसी या सर्वोच्चता को भारतीय संविधान में स्वीकार किया गया है। और यही कारण है कि भारतीय संविधान ना तो अमेरिका की तरह है और ना ही ब्रिटेन की तरह, बल्कि इसे भारतीय परिस्थितियों के अनुरूप इसको एक्सेप्ट किया गया है।
हालांकि इसमें बहुत बड़ा मुद्दा है, वो mains के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको छोड़ देते हैं। इसके बाद हमारे संविधान की अगर संघीय विशेषता देखें, संघीय शासन, तो ध्यान रखना जब भी संघीय अगर फेडरल गवर्नमेंट की बात है तो हमेशा इसकी विशेषता अगर आपसे पूछी जाए, डायरेक्ट प्री में सवाल पूछ लिया जाए कि मेन इंपॉर्टेंट विशेषता क्या है, तो इसमें बोलना संघ यानी यूनियन एवं स्टेट यानी उसकी इकाइयों के बीच में, यानी कि यूनियन और उसकी स्टेट उसकी इकाइयों के बीच में स्पष्ट रूप से शक्तियों का विभाजन हो, यानी कि separation of power between state and union. यानी कि अगर हम फेडरल गवर्नमेंट की बात करें तो संघीय शासन का मतलब है कि यूनियन और स्टेट एंड संघ और राज्यों के बीच में शक्तियों का स्पष्ट रूप से विभाजन होता है। पहली विशेषता इंपॉर्टेंट होती है। दूसरी अगर संघीय शासन की विशेषता देखें तो इसमें स्वतंत्र न्यायपालिका होती है, यानी कि इंडिपेंडेंस जुडिशरी होती है, क्योंकि स्वतंत्र न्यायपालिका ही इन दोनों में यूनियन और स्टेट में डिस्प्यूट होने पर डिस्प्यूटों को रिजॉल्व करती है, अर्थात विवाद निपटान तंत्र के रूप में काम करती है। इसके अलावा अगर हम भारतीय संविधान की एक और विशेषता को देखें, सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है वयस्क मताधिकार या सार्वभौमिक मताधिकार बोल सकते हैं इनको, वयस्क मताधिकार या सार्वभौमिक। देखो दुनिया में लोकतंत्र ब्रिटेन में सबसे पहले आया, दुनिया में पश्चिमी दुनिया में यूरोप है, इनमें लोकतंत्र बहुत पहले आया, डेमोक्रेसी बहुत पहले आई, लेकिन इनमें यूनिवर्सल डेमोक्रेसी यानी कि हम कह सकते हैं वयस्क मताधिकार वाला सिस्टम नहीं था। वहाँ पर मत देने का अधिकार हर व्यक्ति के पास नहीं था। वहाँ पर शुरू में कुछ शिक्षित व्यक्तियों को या कुछ बिजनेसमैनों को, इन्हीं को मत तक सीमित रखा। लेकिन भारत का डेमोक्रेसी शुरू से लेकर के आज तक हमेशा वयस्क मताधिकार यानी कि एडल्ट फ्रेंचाइजी के आधार पर चला। यानी कि भारत संविधान में एडल्ट फ्रेंचाइजी या वयस्क मताधिकार को स्वीकार किया गया, जहां पर बिना धर्म जाति लिंग भेदभाव किए हर व्यक्ति को वोटिंग का अधिकार दिया गया है। तो ये इसकी एक इंपॉर्टेंट विशेषता हो जाती है। इसके अलावा अगर आपको पता है भारतीय संविधान में फंडामेंटल राइट है, वो हम देखेंगे, डीपीएसपी भी है, वो भी हम देखेंगे। और भारतीय संविधान में अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का स्टेट कैसा है, इंडियन स्टेट कैसा है, तो इंडियन स्टेट है वो वेलफेयर स्टेट है, यानी कि जन कल्याण का राज्य है वो भारत है। इसके अलावा आपको पता है भारत में सिंगल सिटीजनशिप है, यानी एकल नागरिकता है, इसको स्वीकार किया गया। तो ये भारतीय संविधान की मेन मेन विशेषता है जो आपको थोड़ा सा ब्रीफली इनका आना चाहिए। इसके अलावा अगर हम अब भारत के संविधान में अगर देखें तो भारतीय संविधान का भाग फर्स्ट की अगर मैं बात करूं, भाग प्रथम की अगर मैं बात करूं और इसके अनुच्छेद, भाग फर्स्ट में आपको बताया था अनुच्छेद एक से लेकर के चार तक। देखो एक चीज़ ध्यान रखना, जितने भी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, उनको हम डिस्कशन कर लेंगे, लेकिन हम आर्टिकल डायरेक्ट रटेंगे नहीं। हम जो भी टॉपिक पढ़ेंगे उसके कॉन्सेप्ट के साथ आर्टिकल्स को जोड़ के देखेंगे और वहीं से आपको आर्टिकल्स याद हो जाएंगे, आपको एक्स्ट्रा आर्टिकल्स पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो इसमें अगर हम देखें तो भारतीय संविधान का अगर भाग फर्स्ट देखें तो भाग फर्स्ट भारत का यूनियन और स्टेट के जो क्षेत्र है उनका ज्यूरिडिक्शन है उससे रिलेटेड है। तो भाग फर्स्ट का अगर हम अगर अनुच्छेदों को देखें, एक एक अनुच्छेद को, तो आर्टिकल अगर फर्स्ट की बात करें, आर्टिकल एक की बात करें तो आर्टिकल एक में अगर हम शब्दों को देखें तो एक शब्द लिखा हुआ है यूनियन ऑफ स्टेट, यानी यूनियन ऑफ भारत के लिए यूनियन ऑफ स्टेट शब्द का यूज किया गया है, ध्यान रखना। संविधान में जो शब्द लिखा हुआ है उसमें किसका यूज किया गया है? यूनियन का यूज किया गया है। तो भारत है वो यूनियन ऑफ स्टेट है। अब इसका अगर आपसे पूछा जाए कि यूनियन ऑफ स्टेट का मतलब क्या है, अगर यूनियन शब्द का यूज किया गया इसका मतलब क्या है, तो यूनियन शब्द का मतलब यह है कि भारत में जो यूनियन बनाए हैं, संघ बनाए हैं, ये संघ है वो अमेरिकी जो यूनियन है उससे अलग है, अमेरिका के यूनियन से अलग है। अमेरिका का यूनियन क्या था कि अमेरिका के तत्कालीन जो तेरह स्टेट थे इन्होंने अपना एक एग्रीमेंट किया। इन्होंने बोला कि तेरह स्टेटों ने क्यों ना हम एक एग्रीमेंट कर लेते हैं जिसके अंतर्गत अपने तेरह स्टेटों के ऊपर कोई शासन करने वाली एक संस्था को गठित कर देते हैं। तो उसमें इन्होंने यूनियन का गठन किया। तो अमेरिका में जो यूनियन बना था वो एग्रीमेंट हुआ था। एग्रीमेंट किसके बीच में? स्टेट्स के बीच में। तो अमेरिकी यूनियन है या अमेरिका संघ है वो समझौते का परिणाम है। जबकि भारतीय स्टेट की अगर मैं बात करूं, भारतीय संघ की मैं हम बात करें तो भारतीय संघ किसी एग्रीमेंट का परिणाम नहीं है। यही कारण है, इसीलिए भारतीय संघ में अगर आपसे पूछा जाए कि यूनियन मीन्स क्या है, यूनियन मीन्स का मतलब है कि भारत का जो यूनियन बना है वो बिना किसी एग्रीमेंट के बना है, अर्थात उसमें स्टेट स्टेट्स के बीच में किसी भी प्रकार का कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ है। अर्थात भारत में यूनियन किस तरीके से बना? भारत में पहले से यूनियन था। यूनियन ने अपने शासन को बेहतर तरीके से चलाने के लिए राज्यों का निर्माण किया, यानी यूनिट्स बनाए, इकाई, जैसे यूपी, एमपी, ये छत्तीसगढ़, ये क्या राज्य इकाई है, जबकि भारत क्या है, एक संघ है। तो भारत में सबसे पहली विशेषता है कि भारतीय यूनियन है वो राज्यों के बीच में किसी प्रकार का समझौता नहीं हुआ। पहली बात तो यह है ध्यान रखना। दूसरी बात, भारत में ये एक चीज अलग है कि भारतीय जो यूनियन है उसमें राज्य अपनी इच्छा से अलग नहीं हो सकते, यानी कि सबसे महत्वपूर्ण है कि इसलिए भारतीय यूनियन कभी भी डिस्ट्रक्टिव नहीं हो सकता, विनाश नहीं हो सकता, क्योंकि इसके अंतर्गत शामिल राज्यों को अलग होने की कोई अनुमति नहीं है। तो इसलिए भारतीय जो यूनियन है उसको बोला जाता है डिस्ट्रक्टिव, इनडिस्ट्रक्टिव, इनडिस्ट्रक्टिबल, यानी कि अविनाशी, यानी कि भारतीय जो यूनियन है वो किसी प्रकार से उसका विनाश नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें जो राज्यों का गठन है वो बिना किसी समझौते के हुआ है। दूसरी अगर हम बात करें यूनियन शब्द का मतलब ये, तो दूसरी बात है कि राज्यों को जो स्टेट्स है उनको शक्ति यूनियन से मिली है, इसलिए यूनियन पावरफुल है। और यूनियन पावरफुल है, भारत का संघ ज़्यादा शक्तिशाली है, इसलिए यूनियन को यह शक्ति है कि वह किसी भी राज्य है उसका निर्माण कर सकती है, उसको उसकी नाम बदल सकती है, उसको किसी और स्टेट में मर्ज कर सकती है, उसका पूरी तरह से विनाश कर सकती है। अर्थात भारत के यूनियन के जितने भी राज्य हैं वो डिस्ट्रक्टिव है, डिस्ट्रक्टेबल है, अर्थात डिस्ट्रक्टेबल यानी उनका विनाश हो सकता है। भारतीय यूनियन है, उसमें जितने भी स्टेट्स सम्मिलित हैं उन सारे स्टेट्स का विनाश किया जा सकता है, अर्थात भारत में केंद्र पे डिपेंड करता है कि किसी भी राज्य को किसी दूसरे राज्य में मिला सकता है, उसका नाम बदल सकता है, उसकी सीमाओं में चेंज कर सकता है। तो ये सारी शक्तियाँ, ये भारतीय यूनियन शब्द का मतलब है। तो अनुच्छेद एक में एक चीज़ ध्यान रखना आपको कि अनुच्छेद एक का मतलब क्या है कि भारत एक यूनियन ऑफ स्टेट है, तो इसलिए भारत यूनियन ऑफ स्टेट है, अर्थात इसका मतलब है कि भारत में संघीय राज्यों के बीच में किसी प्रकार से कोई समझौता नहीं हुआ और न ही किसी राज्य को भारतीय संघ से अलग होने की अनुमति। अगर हम संविधान के टाइम पर अगर देखें तो संविधान के टाइम पे भारत में जो मूल संविधान बना, जो पहली बार इम्प्लीमेंट हुआ 26 नवंबर को, आपको पता है भारत के कुछ संविधान के कुछ प्रोविजन है वो 26 नवंबर को लागू कर दिए गए थे उन्नीस सौ उनचास में, लेकिन मेन रूप से 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान पूर्ण रूप से लागू हुआ। इस दौ, इस दौरान मूल संविधान किसे बोलते हैं, अगर कई बार आपको पूछा जाए कि बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन या हमारा जो बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन वो क्या है, तो मूल संविधान का मतलब है कि वह संविधान जो 19 बिना किसी अमेंडमेंट के 26 जनवरी 1950 को जो इम्प्लीमेंट किया गया था, तो उसमें जो जो प्रोविजन शामिल थे उन सारे प्रोविजन को हम बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जानते हैं। तो मूल संविधान जो 26 जनवरी 1950 को था, तो मूल संविधान में अगर हम राज्यों की श्रेणी देखें, मूल संविधान में मूल संविधान में अगर हम राज्यों की श्रेणी देखें तो चार प्रकार की श्रेणियां थी राज्यों की। अगर आपसे बोलें कि मूल संविधान में कितनी श्रेणी थी राज्यों की, तो चार श्रेणी थी, जिनको शेड्यूल फर्स्ट है ना, schedule first, schedule second, schedule third और शेड्यूल फोर, यानी अनुसूची फर्स्ट, अनुसूची सेकंड, अनुसूची थर्ड, अनुसूची फोर। अनुसूची फर्स्ट में कौन आता है ये ध्यान रखना, इनको अनुसूची ए बोला गया था फर्स्ट को। तो इसमें ब्रिटिश भारत प्रांत, यानी कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के डायरेक्ट कंट्रोल में जो जो स्टेट थी, जैसे बंगाल प्रांत था, जैसे मध्य प्रांत था, एक संयुक्त प्रांत था, तो ब्रिटिश क्षेत्र के जो डायरेक्ट कंट्रोल में जो राज्य आते थे उन्हें शेड्यूल ए के अंतर्गत रखा गया था। शेड्यूल बी के अंतर्गत उन जो देसी रियासतें थी, आपको पता है जितनी भी जो भारत की देसी रियासतें थी, उन देसी रियासतों को हमने शेड्यूल बी के अंतर्गत रखा गया था। और शेड्यूल सी के अंतर्गत चीफ कमिश्नर, एक तरह से इनकी डायरेक्ट क्या होता है, चीफ कमिश्नरीज क्या होती थी कि जो ब्रिटेन की जो प्रमुख एरियाज होते थे, प्रमुख सिटीज़ होती थी, उनमें शासन करने के लिए, जैसे आज की हमारी यूनियन टेरिटरी होती थी, इसी टाइप की इनकी चीफ चीफ कमिश्नरी होती थी। तो अनुसूची शेड्यूल सी में अगर हम बात करें तो चीफ कमिश्नरी वाले स्टेट आते थे। जो अगर हम शेड्यूल डी की बात करें तो शेड्यूल डी में चूंकि हमने अंडमान निकोबार पर हमने अधिकार किया था, तो अंडमान निकोबार का जो एरिया है, जो अंडमान निकोबार आइलैंड है, वो हमारे शेड्यूल डी में। अगर आपसे मूल संविधान में पूछा जाए तो चार शेड्यूल्स पाई जाती थी, उनके अंतर्गत चार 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 प्रकार के हमारे स्टेट होते थे।
लेकिन वर्तमान उसके बाद आपको पता है कि सातवां सेवेंथ अमेंडमेंट हुआ था, सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था, और इसी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के अंतर्गत इन राज्यों की तीन श्रेणियां अब पाई जाती है। तो तीन श्रेणियां कौन कौन सी है? श्रेणी फर्स्ट अगर हम बात करें तो श्रेणी फर्स्ट के अंतर्गत राज्य क्षेत्र, राज्यों का क्षेत्र। श्रेणी सेकंड की बात करें अगर हम संघ क्षेत्र, और श्रेणी थर्ड की बात करें अन्य अर्जित क्षेत्र, जो हम ऑक्यूपाई करें अगर किसी दूसरे स्टेट से या दूसरे फॉरेन कंट्री से, तो वो क्षेत्र आएगा अन्य अर्जित क्षेत्र। अगर हम बात करें तो ये तीन श्रेणियां अब वर्तमान में पाई जाती है। अब इसमें ध्यान रखना, ये राज्य स्टेट के यहाँ राज्य शब्द का यूज किया गया है, ये राज्य शब्द इंडिया के लिए ध्यान रखना, इसका मतलब ये मत समझना यूपी बिहार का मतलब। राज्य, यहाँ जो राज्य का क्षेत्र है इसको भारत का राज्य माना गया है, भारत को माना गया है, यानी भारत का जहाँ जहाँ पर कानून लागू होगा वो सारे क्षेत्र ए श्रेणी में आते हैं, उसको सारा क्षेत्र ए श्रेणी में माना जाता है। जैसे अगर आपको मैं मैपिंग बताऊँ, मान लेते हैं ये इंडिया की मैपिंग है और इधर ये जल क्षेत्र हो गया, मान लेते हैं, तो ये जल क्षेत्र में आपको पता है इंडिया का अनन्य मतलब जो इंडिया का टेरिटरी है वहाँ तक उसका कानून लागू होता है, तो यहाँ तक भी ये राज्य क्षेत्र के रूप में काउंट होगा। लेकिन अगर संघ क्षेत्र की बात करें तो जब शक्तियों का डिस्ट्रीब्यूशन होता है सेंटर और स्टेट के बीच में, तो वो सारा एरिया यूनियन के रूप में जाना जाएगा। फेडरल जो स्टेट है हमारा उसे बोलते हैं संघ क्षेत्र। तो चूंकि जैसे अगर हम बात करें यूपी बिहार, तो ये संघ क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे, क्योंकि इसका रीजन क्या है कि इसमें यूपी और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में शक्तियों का सेपरेशन है, तो इसलिए तो जहाँ जहाँ पर फेडरल स्टेट लागू होगा या जहाँ जहाँ पर जहाँ जहाँ पर भारत की फेडरल जो सिस्टम है वो लागू होगा या संघीय जो व्यवस्था वो लागू होगी, वो संघ राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। और थर्ड आपको पता है जो हम किसी अन्य क्षेत्र से अर्जित करें अन्य देश से, वो इसमें आता है। तो अर्थात आपको आर्टिकल वन में एक चीज़ ध्यान रखनी है, यूनियन शब्द का यूज किया गया है, उसका मतलब आपको पता होना चाहिए। इसके बाद आते हैं हम अनुच्छेद टू पे। अनुच्छेद टू पे अगर हम बात करें तो अनुच्छेद टू में, आर्टिकल टू में अगर बात करें, अनुच्छेद दो में दो चीज़ ध्यान रखना। एक चीज़ दी गई है कि संसद को दो शक्तियां दी गई है, ध्यान रखना, संसद को दो शक्तियां इसमें दी गई है। संसद को दो शक्ति दी गई है। पहली शक्ति है कि संसद नए राज्यों को संघ में शामिल करना। ध्यान रखना, जब तक किसी राज्य को भारतीय संघ में शामिल नहीं किया जाएगा तब तक उस राज्य को शक्तियों के बंटवारे के फायदा नहीं मिलेगा। यानी कि सबसे पहले अगर हम कोई नया स्टेट बनाते हैं तो पहले उस नए स्टेट को जनरेट करेंगे, क्रिएट करेंगे और उसके बाद उसको हम जोड़ेंगे किसमें, यूनियन में, अर्थात भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के अंतर्गत उसको जोड़ेंगे। तो ये जोड़ने की शक्ति किसको दी गई है, उसको यूनियन में शामिल करने की शक्ति किसको दी गई है, संसद। अर्थात संसद सामान्य बहुमत से किसी राज्य को भारतीय संघ में शामिल कर सकती है और यह शक्ति अनुच्छेद दो के अंतर्गत दी गई है। दूसरी बात, दूसरी शक्ति है वो संसद को दी गई कि नए राज्यों को स्थापित करने के लिए, न्यू स्टेट है उसको अगर बनाने की शक्ति है वो किसके पास है, संसद के पास है और अनुच्छेद दो के अंतर्गत दी गई है। तो वो शक्ति तो दी गई आर्टिकल टू के अंतर्गत, लेकिन नए राज्य के अगर हम बात करें निर्माण की, नए राज्यों के अगर गठन की हम बात करें तो नए राज्यों के गठन के लिए अनुच्छेद तीन का यूज किया गया, अर्थात अनुच्छेद तीन के अंतर्गत नए राज्यों के निर्माण की पूरी प्रोसेस है उसको बताया गया है कि किस प्रकार से नए स्टेट का गठन किया जाएगा। तो इसकी प्रोसेस आपको जरूर पता होनी चाहिए। तो प्रोसेस अगर हम अनुच्छेद तीन की बात करें तो अनुच्छेद तीन में नए राज्यों का गठन, तो अगर नए राज्यों के गठन की हम बात करें तो अनु आर्टिकल अगर हम थ्री की बात करें तो इसमें यह है कि पार्लियामेंट के पास एक पावर है। कौन सी पावर? पावर तो है आपको पता है आर्टिकल टू में, टू फॉर्मेट फॉर्मेस न्यू स्टेट, या नए स्टेट का अगर फॉर्मेशन करना है तो वो पावर है वो पार्लियामेंट के पास आर्टिकल टू में है। लेकिन फॉर्मेशन की जो प्रोसेस है यानी कि निर्माण की जो प्रक्रिया है वो आर्टिकल थ्री में, ये थोड़ा सा अंतर समझना। और अब प्रोसेस क्या है, तो प्रोसेस के अंतर्गत यह है कि सबसे पहले एक प्रस्ताव आता है, नए राज्य के निर्माण से संबंधित एक प्रस्ताव आएगा और प्रस्ताव आने से पहले उस पर एक विधेयक आता है, या प्रस्ताव बोल सकते हैं, हर प्रस्ताव एक विधेयक ही होता है शुरू में, मतलब हर विधेयक शुरू में एक प्रस्ताव ही होता है। तो इस तरीके का वो आता है। तो इसमें सबसे पहले एक साधारण बहुमत के माध्यम से, साधारण बहुमत रूप में एक विधेयक आता है। सबसे पहले एक विधेयक आएगा, उसमें राष्ट्रपति की पूर्ण रिकमेंडेशन होनी चाहिए, राष्ट्रपति की पूर्व सहमति होनी चाहिए। सहमति के बाद वो संसद में, राष्ट्रपति की पूर्व सहमति के बाद संसद में पेश किया जाएगा। संसद में पेश करने के बाद अगर कोई राज्य का निर्माण किया जा रहा है और उस राज्य से मान लें कोई अन्य राज्य प्रभावित हो रहा है, जैसे मान लें तेलंगाना, तो तेलंगाना का जब गठन किया गया तो उससे आंध्र प्रदेश प्रभावित रहा। तो जो तेलंगाना गठन किया गया तो आंध्र प्रदेश के राज्य को, मतलब आंध्र प्रदेश की जो विधानसभा है उसके पास ये प्रस्ताव भेजा गया कि आपकी क्या राय है। तो जब राज्यों की विधायिका के पास जब ये प्रस्ताव भेजा जाता है तो राज्यों की विधायिका चाहे तो इस पर किसी प्रकार की रिकमेंडेशन दे, संसद पर डिपेंड करता है कि वो राज्यों की विधायिकाओं के प्रस्ताव को मानती है नहीं मानती। सामान्य रूप से मान भी लेती है, नहीं भी मान लेती है। तेलंगाना के मामले में संसद ने नहीं माना और उसके बाद संसद साधारण बहुमत के माध्यम से एक विधेयक है उसको पारित करती है और नए राज्य का गठन हो जाता है। यानी कि प्रोसेस क्या है, सबसे पहले राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति होनी चाहिए, प्री रिकमेंडेशन बाय द राष्ट्रपति प्रेसिडेंट, तो राष्ट्रपति की पूर्व अनुशंसा होनी चाहिए और इसके बाद विधेयक आएगा, इसको फिर संबंधित जो राज्य है, जो प्रभावित राज्य है उसके पास भेजा जाएगा। फिर उसकी विधायिका, जो राज्य विधायिका है वो कोई परमिशन दे या ना दे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको मानना ना मानना संसद पे डिपेंड करता है। संसद मान भी सकती है, नहीं भी मान सकती है, उस पर डिपेंड करता है। अर्थात संसद के पास पावर है कि किसी भी स्टेट को मर्ज कर सकती है, उसको डिस्ट्रैक्ट कर सकती है, उसको फॉर्मेशन कर सकती है, उसकी बॉर्डर को चेंज कर सकती है। ये सारी पावर संसद के पास है, स्टेटों के कोई कंट्रोल नहीं होता। स्टेटों से पूछा जाता है, उनकी बात मान भी जाती है, नहीं भी मानी जाती। अर्थात भारत में स्टेट का बिना संसद मतलब संघ कर सकता है, तो संघ के पास ये पावर है कि वो स्टेट का विनाश कर सकता है। इसलिए भारतीय यूनियन के लिए, भारतीय संघ के लिए एक शब्द यूज किया जाता है, उसको देख लेना, अविनाशी, विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ। यानी कि भारत में संघ का तो विनाश नहीं हो सकता, संघ को डिस्ट्रैक्ट नहीं किया जा सकता, जबकि स्टेट को डिस्ट्रैक्ट किया जा सकता है। अर्थात भारत में राज्यों का निर्माण, गठन, उनका बदलाव ये तो संघ कर सकता है, लेकिन कोई भी राज्य संघ से अलग नहीं हो सकता। इसलिए भारतीय संघ को विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ कहा जाता है। जबकि अमेरिका में क्या है, अविनाशी राज्यों का अविनाशी संघ, यानी कि अमेरिका का जो यूनियन है, संघ है, वो खुद किसी भी प्रकार से बिना किसी स्टेट की पूर्ण परमिशन के अपने स्टेट को, मतलब उस स्टेट की सीमा को बदल नहीं सकता, उस स्टेट का विनाश नहीं कर सकता। यानी कि वहाँ स्टेट ज़्यादा पावरफुल है, बिना स्टेट की पूर्ण सहमति से संघ ऐसा कुछ नहीं कर सकता। जबकि भारत में संघ किसी भी स्टेट का नाम बदल सकता है, उसकी सीमा को बदल सकता है, उसका, उसको डिस्ट्रैक्ट भी कर सकता है और उसको फॉर्मेट भी कर सकता है। तो जितना भी फॉर्मेशन है, उसका फॉर्मेशन हुआ तो सब कुछ काम है वो संघ कर सकता है। इसलिए भारतीय संघ और अमेरिका के संघ में यही अंतर है कि भारत में राज्य विनाश है, यानी कि राज्य, राज्य रेस्ट्रिक्टेबल है, जबकि अमेरिका में राज्य इनडिस्ट्रक्टेबल है। तो इसलिए भारतीय यूनियन को indestructible union of destructible state कहा जाता है, यानी कि भारत के राज्यों को, भारत के विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ। ये आर्टिकल थ्री के अंतर्गत बात बोली गई है। आर्टिकल फोर की अगर हम बात करें, आर्टिकल फोर में एक ही बात लिखी हुई है। बात यह है कि देखो, संविधान में अगर किसी प्रकार से कोई संशोधन किया जाता है या संविधान में किसी प्रकार कोई बदलाव किया जाता है तो उसको संविधान संशोधन कहा जाता है, ठीक है ना। संविधान में किसी प्रकार कोई नई चीज़ जोड़ना, हटाना या उसको और ज़्यादा मॉडिफाइड करना, अगर इस प्रकार का कोई भी चीज़ की जाती है तो उसे संविधान संशोधन कहा जाता है। लेकिन अनुच्छेद चार, आपको पता है जब आप किसी नए राज्य का गठन करेंगे तो डेफिनेटली उसमें अनुसूची एक में बदलाव होगा, उसमें अनुसूची, अनुच्छेद एक में बदलाव होगा। तो इस आधार पर संविधान में बदलाव हुआ, इस आधार पर उसको संविधान संशोधन कहा जाना चाहिए। लेकिन अनुच्छेद चार में स्पष्ट रूप से बोल दिया गया है कि अनुच्छेद दो और तीन के आधार पर अगर संविधान के किसी भाग में संशोधन किया जा रहा है अनुच्छेद दो और तीन के आधार पर, तो उसे संविधान संशोधन की श्रेणी में नहीं माना जाएगा। अर्थात अनुच्छेद दो और तीन में होने वाले बदलाव को हम संविधान संशोधन की श्रेणी में नहीं मानते, यानी कि नए राज्यों के गठन के लिए संविधान संशोधन की जरूरत नहीं पड़ती। तो इसलिए ये बात अनुच्छेद चार में बोली गई है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। अब सबसे बड़ी बात है कि राज्यों के पुनर्गठन को लेकर के बहुत बड़ी बात चली थी। आपको पता है भारत में लगभग लगभग पाँच सौ बयासी देसी रियासतें थी।
पाँच सौ बावन थी लगभग लगभग, जिनमें से अगर देखें तो पाँच सौ उनचास का तो हमने जल्दी से ही उनका मर्जिंग कर ली भारत में, लेकिन तीन को पता है आपको, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, तीन ऐसी देसी रियासतें थी जो भारत में शामिल होने में बड़ी दिक्कत खड़ी कर रही थी। इसमें एक को अगर हम बात करें, एक थी हैदराबाद, एक जे एंड के और एक जूनागढ़। कई बार इनका सवाल आपसे पूछा जाता है कि जूनागढ़ को किस तरीके से शामिल किया गया था। तो जूनागढ़ में हमने क्या करवाया, जनमत संग्रह करवाया, रेफरेंडम करवाया था। तो जूनागढ़ को रेफरेंडम के थ्रू जनमत संग्रह के थ्रू शामिल किया गया था। और आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर को विलय पत्र के माध्यम से और हैदराबाद को हम आर्मी एक्शन के माध्यम से, यानी कि सैन्य कार्रवाई के माध्यम से हमने हैदराबाद को शामिल किया था। तो इन तीनों का कई बार मिलान के लिए पूछा जाता है कि किस प्रकार से इनको शामिल किया गया था। इसके अलावा स्टेट के फॉर्मेशन से रिलेटेड कि किस तरीके से हम स्टेट का फॉर्मेशन करें, नए स्टेट किस आधार पर बनाएं, उसके लेकर कई प्रकार के कमीशंस आए, आयोग आए, कमेटीज आई। तो इनमें सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाता है, एक आए धर आयोग, धर कमीशन आया था जून 1948 में। जून 1948 में धर आयोग आया था और इसके अंतर्गत धर आयोग ने एक बात बोली थी कि राज्यों के गठन किस प्रकार से किया जाए। तो धर आयोग ने सबसे पहले बोला कि राज्यों का गठन किसी भी स्थिति में भाषा के आधार पर नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। इसने बोल दिया कि लैंग्वेज को बेस बनाते हुए हम नए राज्यों का गठन नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि थोड़े दिन पहले धर्म के आधार पर पाकिस्तान का निर्माण हुआ, बड़ी मात्रा में दंगे हुए। तो अगर धर्म और भाषा दोनों एक जैसे से मुद्दे हैं, इनको लेकर के लोग ज़्यादा भावनाओं में खो जाते हैं और इससे क्षेत्रवाद की स्थिति बढ़ने की संभावना ज़्यादा थी और पुनः दंगे हो सकते थे। इसलिए उस जून 1948 में जब धर आयोग आया तो धर आयोग ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन नहीं किया जाना चाहिए। इसके बाद जे पी और बी कमेटी समिति आई। जेपीबी समिति ने जो दिसंबर आपको पता है 1948 में आई थी और इसमें आपको पता है जवाहरलाल नेहरू, पट्टाभी सीतारामैया और वल्लभ भाई पटेल तीन लोग शामिल थे, इसलिए इसका नाम जे पी बी रखा गया था। इसने भी बोला कि तत्कालीन जो स्थिति है उसमें इसमें ने, इसने भी, इस समिति ने भी स्पष्ट रूप से मना किया कि भाषा के आधार पर हम राज्यों का गठन नहीं करना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं इसने पूरी स्पष्टता के साथ मना नहीं किया। लेकिन अगर सवाल पूछा जाए कि इसने मना किया तो हाँ, मानना कि भाषा के आधार पर इसने भी राज्यों के गठन करने के लिए मना की। इसके अलावा एक समिति सबसे महत्वपूर्ण जो आपको पता है इसी दौरान बड़ी दिक्कत आई, तेलुगु भाषा, आपको पता है मद्रास में तमिल और तेलुगु दोनों भाषा के लोग रहते थे। तो तेलुगु भाषा के नाम से अलग राज्य के गठन के लेकर के, आंध्र प्रदेश राज्य का गठन लेकर के एक आंदोलन छिड़ गया, जिसमें आ, आ, ने आंदोलन छिड़ गया, बड़े दंगे हुए और परिणाम स्वरूप इसमें क्या है कि जो धरने पे बैठे हुए व्यक्ति है उसकी मृत्यु हो गई। और इसके बाद इसके श्री पिट्टू रामुलु नाम का एक जो लीडर है वो आंध्र प्रदेश के गठन को लेकर के धरने पर बैठ गया और छप्पन लगभग 56 दिन तक उसने भूख हड़ताल के बाद उसकी मौत हो गई। इसके बाद बहुत ज़बरदस्त दंगा हो गया। परिणाम स्वरूप पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में संसद को तेलुगु भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य गठन की मांग मतलब निर्माण किया। और जब एक जब तेलुगु आंध्र प्रदेश बन गया तो भारत के अलग अलग क्षेत्रों में मराठी आ गए, मराठी वाला, गुजराती वाले, अलग अलग क्षेत्रों में भाषा को लेकर के मांग होने लगी और इतनी ज़्यादा मांग होने लगी कि परिणाम स्वरूप एक हमें आयोग का गठन किया गया। उसके बाद फजल अली आयोग का गठन हुआ। फजल अली आयोग, फजल अली आयोग की अगर हम बात करें तो ये इसका गठन हमने दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में किया और लगभग लगभग उन्नीस सौ पचपन छप्पन में इसने अपनी सिफारिशें दी। इसकी सिफारिशें जरूर ध्यान रखना। फजल आयोग अली आयोग ने बोला कि देखो अगर हम राज्यों का गठन करो लेकिन किसी भी स्थिति में भारत की यूनिटरी को नहीं डिस्ट्रॉय होनी चाहिए, देना चाहिए, यानी कि भारत की एकता और अखंडता हमें बने, हमेशा बनी रहनी चाहिए। तो इसने बोला कि एकता और अखंडता, यानी कि भारत की जो यूनिटरी है उसको किसी भी इंटीग्रिटी है भारत की, उसको किसी भी तरीके से हमें डिस्ट्रॉय नहीं होने देना चाहिए। हम राज्यों के गठन करते टाइम इस बात का जरूर ध्यान रखना चाहिए। और चूंकि अगर हम भाषा के आधार पर राज्यों का गठन करेंगे तो कहीं ना कहीं इससे भारत की जो एकता है उसको नुकसान पहुंच सकता है। दूसरी इसकी रिकमेंडेशन है कि इसने बोला कि भाषा के आधार पर, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट बात, भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाए, यानी कि स्टेट का फॉर्मेशन हम लैंग्वेज बेस कर सकते हैं, लेकिन इसने एक कंडीशन रखी कि कभी भी एक भाषा, one state one language, one state one language policy को नहीं अपनाया जाना चाहिए। फॉर एग्जांपल, जैसे अगर हमने बोल दिया कि अगर बम्बई से अगर मरा, मरा, महाराष्ट्र और गुजरात का गठन हो रहा है तो हम ये नहीं कह सकते कि गुजरात में केवल गुजराती रहेंगे और महाराष्ट्र में केवल मरा-, मराठी रहेंगे। अगर हमने ऐसा कह दिया तो इससे बड़ी दिक्कत खड़ी हो जाएगी, जैसा कि पाकिस्तान विभाजन हुआ कि पाकिस्तान केवल मुसलमानों के लिए हुआ और उससे बड़ी मात्रा में दंगे हुए, तो हम ऐसा नहीं चाहते थे। इसलिए इसने बोला कि यार ठीक है कि एक बेस बना सकते हैं कि लैंग्वेज के आधार पर नए राज्य का गठन किया जाए। जैसे अगर हम गु-, बम्बई का विभाजन हुआ तो गुजराती वाले, जहाँ गुजरात की जनसंख्या ज़्यादा है तो वहाँ गुजराती स्टेट बना दिया, और जहाँ मराठी संख्या ज़्यादा है वह महाराष्ट्र बना दिया। लेकिन इसका कंपलसरी नहीं लगा कि महाराष्ट्र में केवल मराठी रहेंगे। तो इसलिए इसने बोला कि एक राज्य एक state, one language one state जो फॉर-, फॉर्मूला है उसको किसी भी स्थिति में स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। हाँ, बेस आप इस लैंग्वेज को बढ़ा सकते हो लेकिन उसको कंपलसरी नहीं रखना, ये इसने इंपॉर्टेंट चीज़ रखी। तो अगर पहली बार बात करें तो फजल अली आयोग ने भाषा के आधार पर राज्य बनाने की मांग को स्वीकार किया था, ये भी ध्यान रखना। इसके बाद आपको पता है इसने एक चीज़ और बोली कि हमेशा कोई राज्य आप जब आप गठन करो तो उसके प्रभाव को जरूर देख लेना कि उससे कोई आर्थिक रूप से सही प्रभाव पड़ रहा है नहीं पड़ रहा, प्रशासनिक रूप से एडमिनिस्ट्रेटिव तरीके से वो इंपॉर्टेंट है या नहीं है, या उससे कहीं ना कहीं कोई फाइनेंशियल इशू तो नहीं आ जाए। अगर फाइनेंशियल इशू, अगर मान लो कोई एक स्टेट है उसको आपने दो भागों में विभाजित कर दिया और इस एक, इसका एक भाग बहुत अमीर रह गया, एक बहुत गरीब रह गया, तो इस तरीके से उसका विभाजन नहीं करना है।
इस तरीके से विभाजन करना है कि ताकि वहाँ प्रशासनिक, आर्थिक और किसी प्रकार का मुद्दा ना आए। इस रिकमेंडेशन के आधार पर हमने सातवां संविधान संशोधन किया। ध्यान रखना, फिर मैं एक बात बोलूँ, नए राज्यों के गठन के लिए हमें संविधान संशोधन की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि सातवां संविधान संशोधन जब किया गया था उन्नीस सौ छप्पन में, तो ये नए राज्यों के गठन के लिए नहीं किया गया, बल्कि कुछ राज्यों को विशेष अधिकार दिए गए थे। इनके लिए हमें अनुच्छेद इकहत्तर थ्री सेवेंटी वन में कुछ प्रोविजन जोड़ने पड़े, इसलिए हमें सेवेंथ अमेंडमेंट करना पड़ा। तो सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हमें करना पड़ा। हालांकि उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया और उसके अंतर्गत फोर्टीन नए स्टेट बनाए गए और लगभग लगभग पाँच छः हमने यूनियन टेरिटरी का गठन किया गया था। और इसके बाद आपको पता है एक चीज़ और ध्यान रखना, किस राज्य से किस प्रकार के राज्य, कब कब कौन कौन से राज्यों का गठन हुआ, ये भी आपको एक बार देखना है। लेकिन मैं आपको इंपॉर्टेंट बताता हूँ। आपको पता है उन्नीस सौ साठ में मुंबई का विभाजन हुआ और इसमें गुजराती से गुजराती भाषा से बना गुजरात और मराठी भाषा से बना महाराष्ट्र। इसी प्रकार उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब से हरियाणी भाषा अलग हुई और पंजाब से हरियाणा अलग हुआ। इस प्रकार से आप लास्ट में और देख लेना, दो हज़ार एक में तीन स्टेट जनरेट हुए और दो हज़ार चौदह में तेलंगाना लास्ट स्टेट था। और एक और चीज़, और तीन सौ सत्तर के अंतर्गत हमने जम्मू कश्मीर को राज्य के दर्जे से हटा करके उसको संघ शासित प्रदेश के रूप में दर्जा दे दिया और वर्तमान में लगभग लगभग आठ संघ शासित प्रदेश हो चुके हैं और अट्ठाईस राज्य। तो ये थोड़ी सी चीज़ आपको डेटा थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आपको चार अनुच्छेद आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको पता है भाग दो नागरिकता से संबंधित प्रोविजन है, ये ध्यान रखना। भारतीय संविधान का भाग दो नागरिकता से संबंधित प्रोविजन है, जिसके अंतर्गत ये प्रोविजन किया गया कि अनुच्छेद पाँच से लेकर के अनुच्छेद ग्यारह तक भारत में नागरिकता संबंध प्रोविजन किए गए हैं। तो इसमें आपसे नॉर्मली सवाल से पूछा जाता है, PCS में स्पष्ट डायरेक्ट इतने क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाग टू किससे संबंधित है या नागरिकता के लिए कौन कौन से अनुच्छेद है वो संबंधित किए गए। एक चीज़ और ध्यान रखना, भारत में एकल नागरिकता को स्वीकार किया गया है, अर्थात कोई व्यक्ति अगर भारत का नागरिक बनता है तो उसे विदेशी नागरिकता त्यागनी पड़ेगी। ये भारतीय संविधान के सबसे महत्वपूर्ण प्रोविजन थे जो नागरिकता तक हमने पढ़ा है। भाग टू हो गया अनुच्छेद ग्यारह तक। इसके बाद अगर हम देखें, इसके बाद भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण भाग आता है फंडामेंटल राइट या मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकारों के बारे में अगर हम देखें तो मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक है। लगभग लगभग हम सारे जितने भी अनुच्छेद जो इससे संबंधित है उनको देखेंगे। तो मौलिक अधिकारों की अगर हम बात करें तो मौलिक अधिकार अगर आपसे पूछा जाए तो क्या है मौलिक अधिकार? बेसिकली संविधान में निहित वे अधिकार हैं जो व्यक्ति के सर्वांगीण विकास में सहायक होते हैं और इन्हें भारतीय संविधान के संविधान के भाग तीन में जोड़ा गया है। उन्हें मौलिक अधिकार की श्रेणी में रखा गया है। चूँकि मौलिक अधिकार व्यक्ति को ज़्यादा सर्वोच्च बनाते हैं, व्यक्ति को ज़्यादा शक्ति देते हैं और इसलिए आपको पता है कि इसमें राज्य की शक्ति है, ये सीमित करते हैं। तो मौलिक अधिकार राज्य की यानी कि राज्य की शक्ति है उसको सीमित करते हैं, जो कि व्यक्ति की शक्ति है उसको ज़्यादा बढ़ाते हैं, व्यक्ति के विकास में सहायक होते हैं। तो प्री के हिसाब से अगर हम देखें तो मौलिक अधिकारों की, की जो बेसिक बात है उनको ध्यान रखना चाहिए कि पहली बात ये राज्य को सीमित करते हैं, दूसरी बात व्यक्ति को ज़्यादा शक्ति देते हैं, और तीसरी बात हम करें अगर बात तो ये राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करते हैं, यानी कि व्यक्ति की स्वतंत्रता, समानता और उसके अधिकारों को ज़्यादा वरीयता देते हैं। चौथी बात अगर हम बात करते हैं उदारवादी विचारधारा से प्रभावित है। उदारवादी विचारधारा व्यक्ति की बात करती है, व्यक्ति की सर्वोच्चता की बात करती है और व्यक्ति को राज्य से ज़्यादा प्राथमिकता देती है। तो ये उदारवादी विचारधारा से प्रभावित है। तो इसमें अगर हम देखें भारतीय संविधान के अंतर्गत, तो भारतीय संविधान के अंतर्गत आपको पता है कि आर्टिकल 12 से लेकर के और आर्टिकल 35 तक मौलिक अधिकारों की व्यवस्था की गई है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों में अगर देखें तो मुख्य रूप से हम एक एक अनुच्छेद को देखेंगे, उससे पहले इंपॉर्टेंट देख लें। एक होता है समता का अधिकार, अगर आपसे पूछे तो समता का अधिकार भारतीय संविधान में आपको पता है अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 तक है। इसके बाद आता है स्वतंत्रता का अधिकार। अगर हम right to liberty, right to freedom देखें तो राइट टू फ्रीडम है ये आर्टिकल 19 टू आर्टिकल 22 तक है। इसके बाद आता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23 टू 24। और इसके बाद आता है फ्रीडम ऑफ रिलीजियस यानी धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25 टू 28। और इसके बाद आता है जो हमारे माइनॉरिटी वर्ग के लिए जो अधिकार है, अल्पसंख्यकों के लिए अधिकार, तो अल्पसंख्यकों के लिए अधिकार या संस्कृति से संबंधित हम बात कर सकते हैं, संस्कृति जो अल्पसंख्यकों के अधिकार है वो आर्टिकल 29 टू 30 तक हो सके। और आर्टिकल 31 में राइट टू प्रॉपर्टी था, लेकिन उसको आपको पता है कि 44वां संविधान संशोधन के द्वारा उसको जो फंडामेंटल राइट की श्रेणी से हटा करके उसको कानूनी अधिकार के रूप में रख दिया गया है। तो और आर्टिकल 301 के अंतर्गत उसको रखा गया है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट अधिकार है वो सांविधिक उपचारों का अधिकार, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, फंडामेंटल राइट के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज दी गई है। अर्थात ये बोला जाता है भारतीय संविधान में कि भारतीय संविधान में अधिकार दिए गए हैं, साथ साथ में उनके उपचार की व्यवस्था भी की गई है ताकि अगर अधिकारों का उल्लंघन हो तो उनकी सुरक्षा कर सकें। और ये सांविधिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत आर्टिकल 32 है, इसमें हम देखेंगे तो आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वे नागरिकों के अधिकार हैं उनकी सुरक्षा करें। और इसीलिए जो कि फंडामेंटल राइट हमारे संविधान के बेसिक है, इंपॉर्टेंट है, और यही संविधान की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है, इन्हीं के लिए सारी व्यवस्थाएं की गई है, क्योंकि व्यक्ति केंद्रित शासन है भारत का, क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक शासन प्रणाली है और व्यक्ति के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट उसके फंडामेंटल राइट है। तो फंडामेंटल राइटों की सुरक्षा के लिए सारी संस्थाएं गठन की गई है। राष्ट्रपति, प्रधान, जितने भी प्रोविजन हुए हैं वो सब फंडामेंटल राइटों के लिए ही किए गए हैं। और इसीलिए भारत डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को भारतीय संविधान की आत्मा कहा। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा कहा। तो ये आर्टिकल थर्टी टू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम एक एक अनुच्छेद को अगर देखें थोड़ा सा प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से कि किस आर्टिकल में क्या है, तो अगर हम आर्टिकल बारह की बात करें, अनुच्छेद ट्वेल्व की अगर हम बात करें, तो आर्टिकल बारह के अंतर्गत राज्य को परिभाषित किया गया है, राज्य की परिभाषा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, राज्य की परिभाषा का मतलब ये नहीं यूपी एमपी ये राज्य नहीं, यानी किसे राज्य माना जाएगा ये बोला गया है। तो राज्य में क्या कहेगा, एक तो होगा संसद तथा संघ सरकार। आपको पता है संसद संघ सरकार में क्या आते हैं वो आपको पता ही है। संसद में आता है राष्ट्रपति, यानी कि एक तो पार्लियामेंट और पार्लियामेंट यूनियन गवर्नमेंट, ये स्टेट की श्रेणी में आएंगे। अगर हम पार्लियामेंट की बात करें तो पार्लियामेंट में एक आता है राष्ट्रपति, एक आती है लोकसभा और एक आती है राज्यसभा। तो हम एक एक अनुच्छेद को देख लेते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट को। जैसे अगर मैं बात करूँ अनुच्छेदों के अंतर्गत, तो सबसे पहले भारतीय संविधान मौलिक अधिकारों में आपको मैंने बताया था कि आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक है। इसमें मैंने आपको बताया था कि आर्टिकल बारह में क्या है, आर्टिकल ट्वेल्व के अंतर्गत क्या है। तो आर्टिकल ट्वेंटी बारह के अंतर्गत राज्य की परिभाषा दी गई है। अगर आपसे पूछा जाए तो राज्य की परिभाषा आर्टिकल बारह के अंतर्गत दी गई है। अब ये बहुत अगर थोड़ा सा आगे जाए कि राज्य का मतलब क्या है, तो राज्य का मतलब है संसद प्लस संघ सरकार पहला। दूसरा है राज्य जो अपने या विधायिका विधानमंडल, राज्यों के जो विधानमंडल है प्लस राज्य सरकार। तीसरा अगर इसमें बात करूँ तो स्थानीय सरकार है। और चौथा, अगर किसी कोई एनजीओ भी है या कोई संस्था भी है, उसने अगर राज्य से कोई पैसा लिया है उसको भी हमने राज्य की श्रेणी में रखा जाएगा। एक डिस्प्यूट है बीसीसीआई को लेकर के, हालांकि कई सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में बीसीसीआई को भी स्टेट की श्रेणी में रखा गया है। तो राज्य आर्टिकल बारह के अंतर्गत राज्य की परिभाषा दी गई है। आर्टिकल तेरह के अंतर्गत विधि को डिफाइन किया गया है, यानी कि क्या लॉ, किस विधि शब्द का मतलब क्या है। तो आर्टिकल थर्टीन में विधि को डिफाइन किया गया है, लॉ को डिफाइन किया गया कैसे हम हमारे यहाँ स्टेचरी माना जाएगा, जो अनुच्छेद जो मौलिक अधिकारों के अंतर्गत शामिल किया गया है, तो विधि को परिभाषित किया गया है। इसमें किस किस को विधि माना है, एक तो माना है इसमें संसद द्वारा निर्मित विधि, दूसरी बात माना है इसने विधानमंडल द्वारा निर्मित विधि, तीसरी अगर हम इसमें बात करें तो अध्यादेश और कार्यपालिका के नियम, विनियम जितने भी प्रोसेस हैं, रूल रेगुलेशन सबको इसने विधि की श्रेणी में रखा गया है। लेकिन ध्यान रखना, संविधान संसद को आर्टिकल 13 के अंतर्गत विधि की श्रेणी में लिखा नहीं गया है। इसको लेकर के काफ़ी डिस्प्यूट हुए हैं आगे, तो हम आगे देखेंगे जब हम न्यायपालिका पढ़ेंगे उसमें। तो आर्टिकल 13 में क्या बताया गया है कि विधि, और आर्टिकल 13 में एक चीज़ बोली गई है कि कोई भी ऐसी विधि जो मौलिक अधिकारों को सीमित करती है या मौलिक अधिकारों से टकराती है, उस विधि को समाप्त कर दिया जाएगा, अर्थात मौलिक अधिकारों को वरीयता दी जाएगी। तो इसलिए इसमें ये बात बोली गई है। तो मौलिक अधिकारों से को ज़्यादा वरीयता दी गई है विधि से, और आर्टिकल 13 के अंतर्गत विधि को डिफाइन किया गया। इसके बाद आर्टिकल 14 से आपको पता है कि आर्टिकल 14 के अंतर्गत विधि के समक्ष समानता और विधि का समान संरक्षण की बात की गई है। इसमें दो चीज़ें हैं, आपको पता है, विधि के समक्ष समानता मतलब absolute equality, absolute equality and पूर्ण समानता की बात, यानी कि किसी भी प्रकार कोई भेदभाव राज्य नहीं करेगा, राज्य धर्म, लिंग, जाति, क्षेत्र किसी के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा। लेकिन अगर आपसे एक बात बोली जाए कि क्या पूर्ण समानता की बात करना क्या सामाजिक न्याय या समाज में पूर्ण समानता स्थापित हो सकती है? अगर जो व्यक्ति पिछड़ा हुआ है और एक व्यक्ति आगे है, तो इन दोनों में अगर हम बोले पूर्ण समानता की बात की, अब इनमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो जो व्यक्ति पिछड़ा हुआ है वो पिछड़ा ही रह जाएगा और जो व्यक्ति एडवांस वो आगे निकल जाएगा। तो समाज में कभी पूर्ण समानता की स्थापना मतलब समाज समानता समतामूलक नहीं हो पाएगा। क्योंकि जैसे अगर समाज का जैसे निम्न वर्ग है, जैसे सो कॉल्ड जो दलित वर्ग है या जो एस टी एस सी वर्ग है जो पहले बहुत पिछड़ा हुआ था, अगर हम इनको इनके साथ पूरी तरह समानता की बात करते हैं कि उच्च वर्ग को भी उतने ही अधिकार जितने निम्न वर्ग को या जितने भी इन जो पिछड़े हुए वर्ग हैं इनको, तो इससे समानता की स्थापना नहीं हो सकती, क्योंकि पिछड़ा हुआ वर्ग पिछड़ा ही रह जाता अगर, क्योंकि उनके साथ वो कंपटीशन नहीं कर पाएगा। इसलिए आर्टिकल 14 के दूसरे भाग में हमने विधि के समान संरक्षण की बात की गई है, अर्थात हम कुछ तार्किक भेदभाव कर सकते हैं। अगर समानता आपको स्थापित करनी है तो कुछ तार्किक भेदभाव आप कर सकते हो, वो अनुच्छेद 14 के अंतर्गत उसकी व्यवस्था की गई है। इसके बाद आर्टिकल 15 के अंतर्गत ये बात बोली गई है कि धर्म, मूल वंश, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर हम किसी भी प्रकार से कोई भेदभाव नहीं करेंगे। आर्टिकल 16 के अंतर्गत लोक नियोजन से संबंधित जो अधिकार हैं वो दिया गया है, और इसमें भी आपको पता है कई अनुच्छेद हैं, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद 16 के अंतर्गत ये बोला गया है, सोलह वन के अंतर्गत, सिक्सटीन वन के अंतर्गत कि राज्य किसी प्रकार कोई भेदभाव अपनी सरकारी नौकरियों में नहीं करेगा, अर्थात किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। और सोलह के टू में भी ये बात बोली गई है कि राज्य धर्म, मूल वंश या जाति या निवास स्थान के आधार पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव सरकारी नौकरियों में नहीं करेगा। आर्टिकल सिक्सटीन थ्री के अंतर्गत एक बात बोली गई है कि अगर संसद को लगे कि कोई राज्य बहुत पिछड़ा हुआ है, वहाँ के लोग बहुत पिछड़े हुए हैं, तो वहाँ की नौकरियों में केवल वहाँ के लोगों को ही रिजर्वेशन दिया जा सकता है। तो उससे संबंधित अगर स्थानीय रिजर्वेशन से संबंधित कोई कानून है तो वो संसद ही बना सकती है, राज्य विधानमंडल को उसकी शक्ति नहीं दी गई है। इसलिए कई बार डिस्प्यूट खड़ा होता है कि वर्तमान समय में जो विभिन्न प्रकार की विधायिका के द्वारा जो कानून बनाए गए हैं तो इनमें इन्होंने आपको बताया, आपने एक सुना होगा निजी निजी स्थानीय नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था। तो स्थानीय जो जॉब्स है उसमें रिजर्वेशन की जो प्रोविज़न किया गया है तो वो प्रोविज़न करने का अधिकार संसद के पास है अनुच्छेद सिक्सटीन थ्री के अंतर्गत। अर्थात विधानसभा ये काम नहीं कर सकती, संसद को ये शक्ति प्रकार प्राप्त है कि अगर उसको लगे कि कोई स्टेट जो पिछड़ा हुआ है और वहाँ की नौकरियों में केवल वहीं के लोग होने चाहिए, लोकल लोगों को ही वहाँ की जो जॉब है उनमें शामिल किया जाना चाहिए, तो संसद ऐसा कानून बना सकती है। संसद ने 1957 में एक ऐसा कानून बनाया गया था जिसके अंतर्गत हम बात करें मध्य प्रदेश, हिमाचल, उत्तर हिमाचल, ऐसे कई चार स्टेट, मणिपुर, ये चार स्टेट थे जिनको ये प्रोविज़न किया गया था कि यहाँ की नौकरियों में केवल यहीं के लोगों को ही शामिल किया जाएगा। लेकिन बाद में इसको हटा दिया गया ये प्रोविज़न को। तो ये अर्थात सिक्सटीन थ्री के अंतर्गत ये बात की की गई है कि अगर स्थानीय नौकरियों का रिजर्वेशन देना है तो काम संसद के पास है, राज्य विधानसभाएं इसमें कानून नहीं बना सकती। इसके बाद आपको पता है अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत अस्पृश्यता का अंत की बात की गई है और आचरण के विरुद्ध ये डायरेक्ट यहाँ से सवाल पूछा जाता है कि अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में बोला गया है, PCS में डायरेक्ट सवाल पूछा जाता है। और एक चीज़ और आपको बता दूं, भारत के जितने भी मौलिक अधिकार हैं वो एब्सोल्यूट नहीं है, पूर्ण नहीं है, उन पर किसी न किसी प्रकार का प्रतिबंध है। लेकिन अनुच्छेद सत्रह एक ऐसा अधिकार है जिस पर कोई प्रतिबंध नहीं है, इसको किसी भी स्थिति में सीमित नहीं किया जा सकता, किसी भी फैक्टर से इसको सीमित नहीं किया जा सकता। अर्थात अस्पृश्यता भारतीय संविधान में एब्सोल्यूट है, अर्थात इसको सीमित नहीं किया जा सकता। इसके बाद अठारह अनुच्छेद अठारह के अंतर्गत आपको पता है भारत में उपाधियों के अंत की बात की गई है। उपाधियों के अंत की बात की गई है, वो की गई है अनुच्छेद अठारह के अंतर्गत। तो समता के अंतर्गत चार अनुच्छेद आते हैं, अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। और ये जो चार पांच अनुच्छेद हैं ये समता के अधिकार से संबंधित है। इसके बाद भारतीय संविधान में अनुच्छेद उन्नीस सौ, सॉरी, अनुच्छेद नाइनटीन से लेकर के अनुच्छेद ट्वेंटी टू तक राइट टू फ्रीडम का बात बोली गई है, यानी स्वतंत्रता का अधिकार। अगर हम स्वतंत्रता के अधिकार की बात करें तो अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत ही कई प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। इसके अंतर्गत ही कई भाग हैं, जिसमें अगर हम स्वतंत्रता की बात करें तो पहली है फ्रीडम वाक एंड अभिव्यक्ति, यानी कि एक्सप्रेस की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेस। तो एक्सप्रेस की जो स्वतंत्रता है वो अनुच्छेद उन्नीस वन के अंतर्गत दी गई है। और इसी विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत आपको पता है प्रेस की स्वतंत्रता इसी के अंतर्गत आती है। प्रेस की स्वतंत्रता है वो वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत ही आती है। इसके अलावा आप सम्मेलन बना सकते हो कोई भी, और यूनियन बना सकते हो, यूनियन बनाने की पूरी तरह स्वतंत्रता है। आप भारत में भ्रमण कर सकते हो, भारत में कहीं भी जा सकते हो, इसके बाद भारत में कहीं भी रह सकते हो और किसी प्रकार का आप बिजनेस कर सकते हो। ये आर्टिकल 19 के अंतर्गत आपको स्वतंत्रता दी गई है। परंतु इन सारी स्वतंत्रताओं में जितनी फ्रीडम्स हैं इसमें कुछ तार्किक भेदभाव, तार्किक प्रतिबंध भी लगाए गए हैं।
ठीक है ना। तो तार्किक प्रतिबंध लगाए गए और तार्किक प्रतिबंध की जांच करना कि तार्किक प्रतिबंध सही भी है या गलत है, इसकी जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट या कोर्ट करता है। तो भारतीय जो संविधान है इसमें जो आर्टिकल 19 है, आर्टिकल 19 में जितनी भी लिबर्टी दी गई, जितनी भी फ्रीडम्स दी गई है हमें, वो सारी फ्रीडम्स एब्सोल्यूट नहीं है, उन पे रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन भी लगाए जा सकते हैं। इसके बाद आर्टिकल 20 की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 20 के अंतर्गत अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में जो संरक्षण है वो दिया गया है। यानी कि इसके अंतर्गत ये प्रोविजन किया गया है कि किन किन परिस्थितियों में हम अपराधियों के लिए कुछ अधिकार, यानी जो हमारे यहाँ संविधान की एक खास बात है कि हर व्यक्ति को ह्यूमन की तरह ट्रीट किया गया। कोई व्यक्ति अपराधी है तो भी उसके पास राइट्स हैं, कोई व्यक्ति नॉर्मल है तो भी उसके पास राइट्स हैं, यानी हमारे यहाँ क्रिमिनल्स के भी राइट्स दिए गए। तो क्रिमिनल्स के लिए क्या राइट है, तो इसके अंदर पहला राइट्स ये है कि किसी भी व्यक्ति को पोस्ट फैक्ट, किसी भी व्यक्ति को भूतलक्षी कानून के लिए उसको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। भूतलक्षी या पोस्ट फैक्टो एक्ट बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि फॉर एग्जांपल अगर मान लें कि कोई कानून का इम्प्लीमेंटेशन या किसी कानून का इम्प्लीमेंटेशन मान लें 1 फरवरी को हुआ है, जैसे मान लें दो हेलमेट पहनना, अगर एक व्यक्ति दो व्यक्ति अगर बैठे हुए हैं तो पिछला सीट पे बैठा हुआ व्यक्ति बाइक पे वो भी हेलमेट पहनेगा। तो ये अगर मान लें 1 फरवरी से लागू है तो 31 जनवरी तक अगर किसी व्यक्ति ने हेलमेट नहीं पहना तो उस व्यक्ति को इसमें अपराधी घोषित नहीं किया जाता। अर्थात संसद 1 फरवरी को कानून लागू करके उसको 31 जनवरी तक लागू नहीं, 31 बैक डेट में लागू नहीं कर सकती। जिस डेट से उसको लागू किया गया है बैक डेट से ही उसका इंप्लीमेंटेशन माना जाएगा। उससे पिछली डेट पर वो किसी व्यक्ति को अपराधी घोषित नहीं कर सकती, चाहे उस व्यक्ति ने उस प्रकार के प्रोविजन का उल्लंघन किया हो, क्योंकि उस समय तक वो कानून लागू नहीं था। अर्थात किसी व्यक्ति को अपराधी तभी माना जाएगा जब वह उस समय लागू किसी कानून का उल्लंघन करता है। तो इसमें स्वतंत्रता दी गई कि किसी भी व्यक्ति को भूतलक्षी कानून के लिए गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, अर्थात भूतलक्षी कानूनों से मुक्ति दी गई है। दूसरी बात इसमें यह बोली गई है कि कोई भी व्यक्ति अपना वकील कर सकता है, यानी कि अपने अपराध के लिए कोई भी व्यक्ति है वो वकील कर सकता है। और दूसरी एक चीज़ और इंपॉर्टेंट इसमें कि किसी भी व्यक्ति को दोहरा दंड नहीं दिया जाएगा, डबल जियोपेरेडी, यानी कि अगर किसी भी व्यक्ति है उसको दोहरा दंड नहीं दिया जाएगा, दोहरा दंड से मुक्ति है। अर्थात एक व्यक्ति ने एक अपराध किया है तो उसको एक ही पनिशमेंट है वो दी जाएगी, उसको डबल जियोपेरेडी नहीं दी जाएगी। इसके कुछ उदा मतलब कुछ एक्सेप्शन भी है। एक्सेप्शन अगर हम देखें तो अगर कोई व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब में है तो उसको डबल जियोपेरेडी दी जा सकती है। कैसे दी जा सकती है दोहरा दंड? एक तो उसको जॉब से निकाला जाएगा और दूसरा उसने कोई अपराध किया उसकी भी सजा दी जाएगी। तो उसको दो दंड हो गए, जॉब से निकालना और फिर उसके अपराध के लिए उसको जो न्यायालय द्वारा जो सजा सुनवाई जाती है वो हो गई। तो इस तरीके से उसका दोहरा दंड हो गया। लेकिन इसको दोहरा दंड नहीं माना जा सकता क्योंकि जब उस व्यक्ति को जॉब से निकाला गया है वो है प्रशासनिक दंड।
वो तो एडमिनिस्ट्रेशन उस डिपार्टमेंट ने उसको पनिशमेंट दी गई है। और दूसरी न्यायपालिका, तो न्यायपालिका ने तो उसे एक ही दंड दिया गया है, लेकिन हाँ उस व्यक्ति के लिए तो दो दंड हो गए। इसके अलावा इसमें तीसरी बात ये बोली गई है आर्टिकल 20 के अंतर्गत कि किसी व्यक्ति को उसके विरुद्ध, यानी कोई व्यक्ति उसके खुद के विरुद्ध ही गवाह देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। अर्थात ऐसा नहीं कि पुलिस ने पकड़ लिया और उससे बोला कि नहीं नहीं तू गवाह दे, तेरे विरुद्ध की हाँ तू अपराध स्वीकार कर, ऐसा वो व्यक्ति नहीं कर सकता। अर्थात हमने अपराधियों के भी अधिकारों के संरक्षण की बात की गई है, जबरदस्ती किसी को अपराधी नहीं बनाया जा सकता। जब व्यक्ति ने उल्लंघन किया है तो ही उसको अपराधी बनाया जा सकता है। तो अनुच्छेद 3 के अंतर्गत चीज़ ध्यान रखना, भूतलक्षी कानून वाला, दूसरा एक अपराध के लिए एक सजा, और तीसरा अपने विरुद्ध गवाह देने के लिए उसको बाध्यकारी अपने विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्यकारी नहीं किया जा सकता। और इन तीनों के एक एक अपराध में आपको अब बात बता, एक्सेप्शन बता सकता हूँ। देखो, अगर कोई मामला दीवानी कानूनों का है तो दीवानी कानूनों को आप बैक डेट में जाकर के लागू कर सकते हो। और भारत में आपको पता है एक रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का सिस्टम चलता था, यानी कि भारत ने ऐसा था कि अगर मान लें किसी कंपनी को बहुत अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो उस कंपनी पर टैक्स लेना है तो सरकार कह देगी कि हम इस कानून को पाँच साल पहले से लागू करते हैं, पाँच साल पहले का टैक्स दे दें। तो ऐसा कानून था भारत में, हालांकि उसको लास्ट ईयर ख़त्म कर दिया गया था। तो आप दीवानी मामलों के संबंध में आप भूतलक्षी कानून बना सकते हैं। तो रेस्ट इसमें इसके अलावा एक चीज़ और है इसमें कि जो आपको डबल जियोपर्डी वाली बात बताई मैंने, तो डबल जियोपर्डी के अंतर्गत भी जो आपको बताया अगर कोई व्यक्ति जॉब में है तो उसके लिए तो डबल जियोपर्डी हुई, हालांकि वो जुडिशियल उसकी पनिशमेंट अलग है, एडमिनिस्ट्रेटिव पनिशमेंट दोनों अलग है, लेकिन उस व्यक्ति के लिए दो सज़ा हो गई एक ही कानून एक ही कर्म के लिए। इसके अलावा ये बोला गया कि किसी व्यक्ति को उसके खुद के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं कर सकते। तो इसका भी है कि अगर किसी हाँ, इसका बात यह है कि किसी भी व्यक्ति से उसकी राइटिंग मिलवा सकते हैं और उसके कुछ डीएनए टेस्ट है वो अगर ज़रूरत पड़े तो वो भी कर सकते हैं। तो इस आधार पर भी उस व्यक्ति की कुछ चीज़ें हैं उनको हम इसमें कुछ अपवाद उस आधार पर हम कर सकते हैं। तो इसके बाद हम बात करते हैं आर्टिकल 20 की बात हो गई। अब आर्टिकल 21, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आर्टिकल 21 व्यक्ति के गरिमापूर्ण जीवन की बात करता है, है ना। और इसमें संविधान में मेनका गांधी बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इसको बहुत ज़्यादा व्याख्या करी और इसके बाद जितने भी व्यक्ति के गरिमा से संबंधित जो अनुच्छेद हैं वो सब आर्टिकल 21 में आते हैं। जैसे अगर हम बात करूँ निजता के अधिकार की, आर्टिकल 21 में आएगा। पर्यावरण संरक्षण के बाद में, शुद्ध हवा लेने के बाद में व्यक्ति को उसकी चैन से विवाह करने का अधिकार, व्यक्ति की यौन शोषण से सुरक्षा संबंधी अधिकार, सारे अधिकार व्यक्ति के किसमें आएंगे, अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आएंगे। तो इसलिए अनुच्छेद 21 एक व्यापक अनुच्छेद है, तो अगर आपको लगे कि जैसे निजता का अधिकार पूछ लिया जाता है कि किस में आता है, तो अनुच्छेद 21 का भाग है। शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 21 का भाग है। पर्यावरण, शुद्ध पर्यावरण या हवा की बात करें वो अनुच्छेद 21 का भाग है। विवाह, जीवन के चयन का अधिकार, ये सारे अनुच्छेद 21 के भाग है। तो अनुच्छेद 21 एक बहुत बड़ा अनुच्छेद है। जितने भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो भी व्यक्ति के अधिकार है वो सारे अनुच्छेद 21 में शामिल है। तो आर्टिकल 21 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आर्टिकल 21 के अंतर्गत अगर हम देखें तो उसी के अंतर्गत 21 ए में राइट टू एजुकेशन को भी जोड़ा गया है। इसके बाद आर्टिकल 22 के अंतर्गत निवारक जो निरोध है, प्रिवेंटिव डिटरेंस, उससे संबंधित कुछ अधिकार है वो दिए गए हैं। तो प्रिवेंटिव जो निरोध है, गिरफ्तारी है, उससे संबंधित जो अधिकार है वो आर्टिकल 22 के अंतर्गत दिए गए हैं। आज इसके अलावा आर्टिकल 23 के अंतर्गत हम जो बलात् श्रम है या जो बाइंडिंग किसी से कोई काम करवा सकते हैं, हम ज़बरदस्ती से कोई काम करवा सकते हैं, उसको रोकने के लिए आर्टिकल 23 के अंतर्गत ये व्यवस्था की गई है कि सरकार राज्य का काम होगा कि बलात् श्रम अगर किसी व्यक्ति का उल्लंघन हो रहा है, किसी व्यक्ति को ज़बरदस्ती काम करवाया जा रहा है, उसको कम वेतन दिया जा रहा है, तो भी उस व्यक्ति के अधिकारों की सुरक्षा की जिम्मेदारी राज्य की है और सुप्रीम कोर्ट की है आर्टिकल 32 के अंतर्गत। आर्टिकल 24 के अंतर्गत शोषण के विरुद्ध के अधिकार के अंदर बच्चों के जो हमारे बाल श्रम है, जिसकी हम बात चाइल्ड लेबर है, तो चाइल्ड लेबर को अगर रेस्ट्रिक्शन की हम बात करें तो इसको रेस्ट्रिक्शन किया गया है आर्टिकल 24 के अंतर्गत। और इसी के बेस पर पार्लियामेंट कानून बनाती है और पार्लियामेंट ने चाइल्ड लेबर जो संबंधित एक कानून बनाया गया है 2016 में और 1986 में कानून बनाया गया था बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम, और इसको 2016 में संशोधित किया गया था। तो वर्तमान समय में इसको 2016 के अकॉर्डिंग ये बाल श्रम जो एक्ट चल रहा है, तो ये आर्टिकल 24 के अंतर्गत पार्लियामेंट कानून बनाती है। इसके अलावा धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत, चूँकि आपको पता है कि भारतीय एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, तो इसमें किसी भी राज्य का एक धर्म नहीं, राज्य का कोई कोई एक धर्म नहीं होगा। तो धर्म निरपेक्ष राज्य के अंतर्गत भारतीय राज्य में धर्म की स्वतंत्रता दी गई है, यानी फ्रीडम टू रिलीजियस एक्सप्रेशन। कोई भी चीज़ आप किसी भी धर्म को एक्सेप्ट कर सकते हो, उसको फॉलो कर सकते हो, उसका प्रचार कर सकते हो, ये आर्टिकल 25 के अंतर्गत आपको पूर्ण स्वतंत्रता दी गई है। इसके अलावा धर्म के कार्य हैं, अपना धर्म है, अपना ट्रस्ट है, उसको कैसे मैनेज करना है, कैसे चलाना है, उस धर्म को यह अधिकार दिया गया है कि वो अपने हिसाब से अपने धर्म के कार्यों का मैनेज करें, उनको चलाएं। तो ये धार्मिक जो धर्म के कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता है वो अनुच्छेद 26 के अंतर्गत दी गई है। इसके अलावा अगर आपने देखा होगा तो एक जजिया कर सुना होगा पहले, ये क्या है कि उस समय धर्म धर्म अधिकार था, धार्मिक कर था, धार्मिक कर।
तो आपको पता है जब भारत धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बना तो उसने ये प्रोविज़न कर दिया कि किसी भी धर्म की अभिवृद्धि के लिए, यानी किसी भी धर्म को बढ़ाने के लिए हम टैक्स के लिए किसी व्यक्ति को बाध्यकारी नहीं कर सकते। यानी कि राज्य किसी व्यक्ति को टैक्स के लिए बाध्यकारी नहीं कर सकते कि इस टैक्स का प्रयोग हम धर्म की ग्रोथ के लिए करेंगे, किसी धर्म को बढ़ाने के लिए करेंगे, ऐसा बाध्यकारी नहीं कर सकते। अर्थात आर्टिकल 27 राज्य को उस प्रकार के सारे करों को नहीं लगाने की लिए बाध्य करता है जो धर्म को बढ़ाते हैं, अर्थात धर्म की आड़ में राज्य कोई कर नहीं लगा सकता। इसके अलावा आर्टिकल 28 के अंतर्गत आपको पता है कि धार्मिक शिक्षा से संबंधित व्यवस्था की गई है, जिसके अंतर्गत तीन प्रकार की बात बोली गई है। देखो, तीन प्रकार की संस्थाएं इसमें बताई गई है, तीन प्रकार के इंस्टीट्यूट है। एक तो है गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट, एक है ट्रस्ट के इंस्टीट्यूट और एक है गवर्नमेंट से एफिलिएटेड, मान्यता प्राप्त एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट। इसमें प्राइवेट भी आते हैं, आपको पता है, और इसमें सरकारी गवर्नमेंट भी आते हैं। तो ये है कि इसमें ये बोला गया है कि जितनी भी गवर्नमेंट से संबंधित जितनी भी संस्थाएं हैं उनमें किसी भी स्थिति में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। धार्मिक शिक्षा का मतलब मजहब से संबंधित, ऐसा नहीं कि जैसे अगर मान लें, कई बार इसका विवाद आया था कि जैसे हम बौद्ध धर्म की शिक्षा पढ़ रहे हैं, जैन धर्म की शिक्षा पढ़ रहे हैं, ये धार्मिक शिक्षा का भाग नहीं है, ये व्यक्ति के नैतिकता लाने के लिए प्रोविजन है। हम आपको पता है कि हमारे स्कूल के पाठ्यक्रम में हम पैगंबर मोहम्मद की भी कुछ महत्वपूर्ण शिक्षाएं पढ़ते हैं, हम ईसाई धर्म की महत्वपूर्ण शिक्षाएं पढ़ते हैं, हम महाभारत भागवत गीता को पढ़ते हैं, भागवत गीता का महत्वपूर्ण प्रोविजन उनको पढ़ते हैं। इसी प्रकार बौद्ध धर्म, जैन धर्म की जितनी भी शिक्षा इनको पढ़ते हैं। तो ये व्यक्ति के नैतिक विकास से संबंधित शिक्षा है, ये मजहब की शिक्षा नहीं है। हम किसी धर्म को बढ़ाने में बढ़ावा देने के लिए ये शिक्षा नहीं पढ़ते। तो इसलिए कई बार बोला जाता है, तो ये बोला गया सुप्रीम कोर्ट ने विभिन्न प्रकार के जो वाद है या जजमेंट दिए गए थे उसमें ये बोला गया कि सरकारी संस्थाओं में धर्म या मजहब को बढ़ाने वाली शिक्षा नहीं दी जाएगी, ये पूरी तरह प्रतिबंध रहेगी। यानी कि सरकारी शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा पूर्णतः प्रतिबंध रहेगी। इसके अलावा जितनी भी ट्रस्ट की इंस्टीट्यूट है, जैसे जैसे एक मदरसा हुआ तो ये इस्लाम ट्रस्ट का हो गया, या इसी प्रकार हम वैदिक जो वैदिक स्कूल होते हैं वो भी ट्रस्ट के हो गए, तो इनमें धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है, क्योंकि जैसे मदरसा है तो उसमें इस्लामी शिक्षा दे सकते हैं, और वैदिक स्कूल है, एंग्लो वैदिक स्कूल है, उसमें ऋग वैदिक शिक्षा दी जा सकती है, क्योंकि वो उसी बेस के बने हुए हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट से जितनी भी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट है उनमें धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है, बशर्ते जो व्यक्ति शिक्षा ले रहा है उसकी सहमति होनी चाहिए। और अगर कोई व्यक्ति या बच्चा अगर अठारह मतलब कम कम उम्र का है तो उसमें उसके पेरेंट्स की अनुमति लेकर ही उस व्यक्ति को धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है, अर्थात धार्मिक शिक्षा के लिए किसी व्यक्ति को बाध्यकारी नहीं किया जा सकता। अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर कोई व्यक्ति धर्म की शिक्षा ले रहा है, जैसे हम बौद्ध धर्म की शिक्षा दे रहे हैं जैसे, तो जो हम जो पाठ्यक्रम में जितनी भी शिक्षा पढ़ते हैं, जैसे हमारे UPSC के PCS के पाठ्यक्रम में बौद्ध धर्म, जैन धर्म, तो यहाँ ये धार्मिक शिक्षा नहीं है, ये बल्कि उससे दर्शन, ये दर्शन है जो उसके इम्पोर्टेंट प्रोविजन है उनको हमें देते हैं ताकि हम अपना मॉरलिटी डेवलप कर सकें, उनसे कुछ सीख सकें और अपने जीवन को अच्छा कर सकें। तो आर्टिकल 25 से लेकर के 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता की बात की गई है, जो एक महत्वपूर्ण प्रोविजन है। आपसे PCS में डायरेक्ट सवाल पूछे जाते हैं कि धर्म की शिक्षा ना देने का प्रोविजन किस अनुच्छेद में है, धार्मिक स्वतंत्रता किस में है, धर्म के कार्यों के प्रबंधन का किस में है, इतना ही पूछा जाता है। UPSC थोड़ा डीपली चला जाती है कॉन्सेप्ट को लेकर के, तो उसको अगर ध्यान रखना कि धर्मनिरपेक्षता से जोड़ते हुए इसका आंसर देना है। इसके अलावा अगर हम संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार की बात करें जो हमारे माइनॉरिटी वर्ग के लिए शिक्षा है, तो चूंकि आपको पता है अगर लोकतंत्र की हम बात करें तो कोई लोकतंत्र है, अगर डेमोक्रेसी है, तो सच्चा डेमोक्रेसी क्या होगा जिसमें माइनॉरिटी वर्ग के अधिकार हो, क्योंकि ये मिनॉरिटी है, अगर हम मिनॉरिटी की बात करें तो इनके अधिकार होने चाहिए। मेजोरिटी के तो सब जगह अधिकार है, बहुमत है तो उसकी शक्ति है, लेकिन जो अल्पसंख्यक है उसके अधिकार हो, वही असली डेमोक्रेसी। तो भारतीय संविधान चूंकि एक डेमोक्रेटिक है तो उसमें अल्पसंख्यकों के अधिकारों की बात की गई है, उनको उनकी धर्म, उनकी भाषा, उनकी लिपि, क्योंकि यही तो उनकी पहचान होती है, इनको बनाए रखने का पूरा अधिकार उनको दिया गया है। तो ये किस अनुच्छेद में दिया गया है? आर्टिकल 29 और 30 में। आर्टिकल 29 के अंतर्गत ये बोला गया है कि जितने भी माइनॉरिटी जो क्लास है वो अपनी भाषा, अपनी लिपि और अपनी संस्कृति बना सकते हैं, उसको विकास कर सकते हैं, उसको सुरक्षित कर सकते हैं, इसलिए वो अपनी संस्थान खोल सकते हैं, ट्रस्ट खोल सकते हैं, कोई प्रतिबंध भारत में नहीं है और यही तो उनके अधिकार है। इसी प्रकार अगर हम बात करें आर्टिकल 30 के अंतर्गत, तो आर्टिकल 30 के अंतर्गत उनको शैक्षणिक संस्थान है, यानी कि अल्पसंख्यक वर्ग अपनी शैक्षणिक संस्थान स्थापित कर सकते हैं। एक चीज़ और ध्यान रखना, जो राइट टू एजुकेशन का जो प्रोविज़न है वो अल्पसंख्यकों की जितनी भी शैक्षणिक संस्थान है उनमें लागू नहीं होता। दोबारा सुनो, राइट टू एजुकेशन का जो प्रोविज़न है वो अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थानों में लागू नहीं होता, वो केवल जनरल संस्थान है उन्हीं में लागू होगा। अर्थात अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थानों में 25% सीटें कोटे पे देने के लिए वो बाध्यकारी नहीं होंगी। इसके बाद आर्टिकल 31 आया था हमारे यहाँ। आर्टिकल 31 में आपको पता है संपत्ति का अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी था, लेकिन चूंकि इसे कई डिस्प्यूट थे, इसके बाद इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको हटा करके कानूनी अधिकार बना दिया 1978 में। तो चौवालीसवें संविधान संशोधन में इसको फंडामेंटल राइट की श्रेणी से हटा करके इसको नॉर्मल कानूनी अधिकार की श्रेणी में रख दिया गया था।
इसके बाद भारतीय संविधान का जो सबसे महत्वपूर्ण भाग है वह है आर्टिकल 32, यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार की अगर हम बात करें तो इसमें भारतीय संविधान में ध्यान रखना, संवैधानिक उपचारों में रिट जारी करने की शक्ति है वो न्यायपालिका के पास है, किसके पास? Supreme court. तो आर्टिकल 32 रिट जारी करने की शक्ति देता है और आर्टिकल 226 ये भी रिट जारी करने की शक्ति देता है, लेकिन आर्टिकल 226 यानी 226 है वो हाई कोर्ट को देता है, आर्टिकल 32 है ये सुप्रीम कोर्ट को देता है। 32 की खास बात यह है कि ये खुद मौलिक अधिकार है, अर्थात इसमें रिट को लागू करना, इनकी या मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करना सुप्रीम कोर्ट की बाध्यकारी शक्ति है, सुप्रीम कोर्ट की बाध्य है उसके लिए। जबकि ट्वेंटी, टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स यानी कि 226 के अंतर्गत जो हाई कोर्ट को जो रिट जारी करने की शक्ति है वो बाध्यकारी नहीं है। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट केवल मौलिक अधिकारों के लिए ही रिट जारी कर सकता है, जबकि हाई कोर्ट मौलिक अधिकार एवं कानूनी अधिकार दोनों के लिए रिट जारी कर सकता है। अर्थात रिट जारी करने वाला जो क्षेत्राधिकार की हम बात करें तो वो हाई कोर्ट का ज़्यादा है सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट केवल और केवल फंडामेंटल राइट की रिट जारी कर सकते हैं, जबकि हाई कोर्ट है वो फंडामेंटल राइट के साथ साथ स्टेचुटरी राइट है उनको भी लागू कर सकता है। एक और अंतर, संसद को यह शक्ति है, किसको? संसद को। संसद को यह शक्ति है कि वह किसी अन्य सबऑर्डिनेट कोर्ट है यानी अधीनस्थ न्यायालय है उनको भी रिट जारी करने की शक्ति दे सकती है। किसके पास है शक्ति? संसद के पास है। लेकिन हालांकि वर्तमान समय में केवल हाई कोर्ट ही इस शक्ति का हकदार, हाई कोर्ट के पास ये शक्ति है, इसी को इसका अधिकार है। इसके अलावा थोड़ा सा और देख लेते हैं इसमें, हाल-, हालांकि फंडामेंटल राइट काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इससे सवाल पूछे जाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा एक और देखते हैं कि कौन से अधिकार केवल भारतीयों के लिए हैं और कौन से अधिकार सभी के लिए हैं। तो भारतीयों के लिए अगर हम बात करें तो पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद उनतीस और अनुच्छेद तीस, ये केवल उन्हीं व्यक्तियों के लिए मिलेंगे जो भारत के नागरिक हैं। सिटीजन ऑफ इंडिया है, है वो सारे व्यक्तियों के लिए ही पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और थर्टी ये, ये अधिकार मिलेंगे, जबकि अन्य सभी अधिकार सभी के लिए हैं। अन्य सभी अधिकार सभी के लिए, लेकिन आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 13 ये केवल नागरिकों के लिए, ये भी ध्यान रखना। और इनके प्रोविजन देख लेना, 15 के अंतर्गत धर्म, जाति, मूल वंश, इनके आधार पर हम किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं कर सकते। 16 में जो पब्लिक जो रिक्रूटमेंट है उसमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेंगे। 19 में राइट टू फ्रीडम से संबंधित जितने प्रोविजन है वो, और 21 में माइनॉरिटी के लिए जो एजुकेशन, उनकी कल्चरल डेवलपमेंट से संबंधित प्रोविजन है, और 30 के अंतर्गत जो माइनॉरिटी है उनके लिए अपने अपने रिलीजियस को, अपनी कल्चर को एक्सटेंड करने, उसके प्रचार करने से संबंधित अधिकार इसमें दिए गए हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। और मैंने आपको बता दिया रिट जारी करने का क्षेत्राधिकार दोनों में क्या अंतर है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में। और इसमें एक चीज़ और देखना, रिट जारी करने वाले क्षेत्राधिकार के अंतर्गत इसमें मैंने बता दिया कि ये रिट जारी करने का क्षेत्राधिकार है, ये आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट को, आर्टिकल 226 के अंतर्गत हाई कोर्ट को दिया गया है और दोनों पांच प्रकार की रिट है वो जारी कर सकते हैं। इससे पहले ये आपको पता है कि तीन ही न्यायालयों के पास ये शक्ति थी, वर्तमान में सारे हाई कोर्ट्स को ये शक्ति प्रदान की गई है। और इसमें तीन मैंने बता दिया कि इनका क्रियान्वयन, मतलब अपने अपने इनकी ये, ये प्रोविज़न देख लेना। और अगर क्षेत्राधिकार की बात करें तो ज़्यादा क्षेत्राधिकार है हाई कोर्ट के पास है, क्योंकि वो फंडामेंटल राइट के साथ था, स्टैट्यूटरी जो राइट्स हैं उनका भी या कानूनी राइट्स हैं उनकी भी रिट जारी कर सकता है। लेकिन एक अंतर यह है कि आर्टिकल 32 के अंतर्गत जो सुप्रीम कोर्ट है उसके लिए रिट जारी करना उसकी बाध्यकारी शक्ति है, क्योंकि वो मौलिक अधिकार का भाग है। और इस आधार पर पांच प्रकार की रिटें ये जारी की जाती है। इनको हम आगे वाले वीडियो में देखेंगे क्योंकि अभी बहुत बड़ी बात बड़ा हो जाएगा वीडियो। तो देखो धीरे धीरे थोड़ा फास्ट एक तरह से क्रैश कोर्स है, रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें डिस्कशन कर रहे हैं। और इस आपसे यही आशा की जा सकती है कि आप बेसिक रूप से इनको पढ़ रखा होगा। देखो PCS में तो आपको डायरेक्ट आर्टिकल से सवाल पूछे जाएंगे, ध्यान रखना। और UPSC में थोड़ा सा समझ के सवाल, UPSC में लगातार सवाल आता है, आर्टिकल 21 का सवाल हर 2-3 साल में रिपीट हो रहा है, हर बार पूछा जाता है। इसलिए आर्टिकल 21 के अंतर्गत लगभग 10 से पंद्रह बीस अधिक, पंद्रह बीस अधिकार है, उनको आप एक बार ज़रूर देख लेना, उनके बारे में ज़रूर याद कर लेना। बाकी मौलिक अधिकार सवाल आपको आर्टिकल से पूछे जाते हैं। एक दो अधिकार आपको मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट से सवाल है, थोड़ा सा डिफरेंस कर सकते हैं इनको डीपीएसपी के साथ, इसको लेकर के आपको सवाल पूछे जा सकते हैं। और एक दो सवाल आपसे रिट से रिलेटेड और ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का रिट से संबंधित जो जुरिडिक्शन है इसका डिफरेंस क्या है, रिट की पावर को कौन दे सकता है, पार्लियामेंट और रिट का क्या संबंध है, वो मैंने बता दिया कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो किसी भी सबॉर्डिनेट को भी रिट जारी करने, सबॉर्डिनेट कोर्ट है उसको भी रिट जारी करने की शक्ति दे सकती है, वो एक ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा पांच प्रकार की रिट्स होती हैं और इन रिटों को हम देखेंगे क्योंकि इनसे भी सवाल आपसे पूछे जाते हैं। और इसके बाद हम डीपीएसपी को देखेंगे। तो अभी तक हम इसी को यहीं तक करते हैं, फिर आगे आगे देखते हैं। तो लेकिन आप ध्यान रखना इनका रिवीजन अच्छे से करें और अपना कॉन्सेप्ट है उसको भी करें। और एक और ध्यान रखना, अगर आपको कोई भी डाउट है तो बाद में आप इसको पूछ भी सकते हैं। और इसी के साथ इसको यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.